युति को कंसिडरेशन में लाने से पहले अपने को दीप्तांश पता होना चाहिए। दीप्तांश क्या है? दीप्तांश एक प्रकार का ऑर्बिटल इन्फ्लुएंस है जिसके अंदर हम ये देखते हैं कि कौन से प्लैनेट जो हैं वो दीप्तांश के अकॉर्डिंग कंजंक्शन को या कंजंक्शन के पैरामीटर को जस्टिफाई करते हैं। तो इसके लिए क्या होता है, हम सर्टेन प्लैनेट्स की ना डिग्री लिख लेते हैं। कैसे? जैसे सन की डिग्री लिखिए, पेन कॉपी ले लीजिएगा और सन की डिग्री लिखिए। सन की डिग्री लिखिए 15 डिग्री, मून की डिग्री लिखिए 12 डिग्री, मार्स की डिग्री लिखिए 8 डिग्री, मरकरी 7, जुपिटर 9, वीनस 7, सैटर्न 9। अब ये कैसे काम करेगी? मीन वैल्यू निकालना सबको आता है। मीन वैल्यू कैसे निकलती है? मीन वैल्यू मान लीजिए A is equal to something है, B is equal to something है, तो मीन वैल्यू क्या आएगी? A plus B by 2, simple. तो यहां पर मान लीजिए सन और मरकरी कंजंक्ट हैं किसी चार्ट में। There is a chart where sun and Mercury are having a conjunction. Sun और मरकरी मान लीजिए किसी चार्ट में कंजंक्ट हैं, सन की डिग्री कितनी है, कितनी लिखी है हमने यहाँ पे सन की डिग्री दीप्तांश के लिए? 15। मरकरी की कितनी लिखी है? 7। एवरेज वैल्यू क्या आया दोनों का? 15 plus 7 divided by 2, 15 plus 7 divided by 2, क्या डिफरेंस आया? 11 डिग्री, 11 डिग्री। मतलब क्या है कि जिस कुंडली के अंदर सन और मरकरी एक साथ बैठे हैं, अगर उस कुंडली के अंदर सन और मरकरी जिस कुंडली में साथ बैठे हैं, वहां पर यदि इन दोनों प्लैनेट्स के बीच का डिफरेंस 11 डिग्री या उससे कम डिग्री का हुआ तो हम उसको कंजंक्शन कहेंगे, हम उसको कंजंक्शन में लेंगे। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए मान लीजिए किसी का वीनस और मार्स कंजंक्ट है, मान लीजिए किसी का वीनस और मार्स कंजंक्ट है, वीनस 10 डिग्री पे है, मार्स 21 डिग्री पे है, वीनस 10 डिग्री पे है, मार्स 21 डिग्री पे है, तो क्या ये कंजंक्शन, क्या ये कंजंक्शन लिया जाएगा या नहीं? कितना होना चाहिए वीनस और मार्स के बीच का डिफरेंस जिससे वो कंजंक्शन लिया जाए पूरी तरीके से? वीनस का कितना लिया है हमने? 7 डिग्री। वीनस को हमने लिया है दीप्तांश के अंदर 7 डिग्री, मार्स को कितना लिया है? 8 डिग्री। तो टोटल कितना हुआ इनका? 8 प्लस 7 is equal to 15 divided by 2 is equal to 7.5. Means if the difference between this conjunction, if the difference between this conjunction is 7.5 or less than 7.5, तभी ये कंजंक्शन कंसिडर होगा।
तभी ये कंजंक्शन कंसिडर होगा। तो एक बात साफ है, आप जब भी किसी चार्ट में कंजंक्शन को स्टडी करेंगे उस टाइम पर जिन दो प्लैनेट्स को आप स्टडी कर रहे हैं as a part of conjunction, वहां पर आपको उन कंजंक्ट हुए प्लैनेट्स की जो डिग्री डिफरेंस है उसको मैच करना है किससे? दीप्तांश की वैल्यू से। मतलब आपके दीप्तांश की वैल्यू अगर डिफर कर रही है उस कंजंक्शन से, तो वो कंजंक्शन कंसिडर नहीं होगा। As per western astrology consider नहीं होगा। एज पर पराशरी आप करते रहिए, कोई मनाही नहीं है, किसी प्रकार का कोई रोक नहीं है, कर सकते हैं। ठीक है, दीप्तांश का पार्ट क्लियर? मतलब क्या है दीप्तांश का? मतलब बिल्कुल सरल है, जितने भी प्लैनेट्स दिए हैं उनकी जो डिग्रीज दी है उनमें से जिस प्लैनेट के कंजंक्शन को भी कंसिडर करना है उनकी दोनों की डिग्री को प्लस कीजिए, डिवाइडेड बाय टू कर दीजिए, तो आपको एक रेंज मिल जाएगी जिस रेंज के अंदर वो कंसिडर किया जाएगा। क्या कंसिडर किया जाएगा? कंजंक्शन को। सिंपल सा फंडा है। मतलब चार्ट ले लेते हैं, sun two degrees, sun two degree, Mercury fourteen degree, sun two degree, Mercury fourteen degree. Will you consider this as a conjunction? क्या इसको कंजंक्शन कंसिडर करेंगे?
जितने भी लोग यस बोल रहे हैं थोड़ा सोचिए यस क्यों बोल रहे हैं। ये कंजंक्शन कंसिडर नहीं किया जाएगा। क्यों? क्योंकि दीप्तांश की वैल्यू के अकॉर्डिंग सन 15 डिग्री और मरकरी 7 डिग्री रहता है, तो इसका जो एवरेज वैल्यू आएगा वो कितना निकल के आएगा? 11 डिग्री। और यहां पर जो हमने कंजंक्शन लिया है वो कितने कितने डिग्री का लिया? 2 डिग्री सूर्य है, 14 डिग्री मरकरी है, और उनके बीच का डिफरेंस कितना हो गया? 12 डिग्री हो गया। तो ये वैल्यू जो है ये 11 को क्रॉस कर गई, 11 डिग्री को क्रॉस कर गई, तो हम इसको कंजंक्शन कंसिडर नहीं करेंगे, ये कंजंक्शन कंसिडर नहीं किया जाएगा। सिंपल, बिल्कुल सरल है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। अब एक और मैं आप लोगों को वो दे रहा हूं chart, Mars, Mars 15 degree, Mars 15 degree, Venus 22 degree, Mars 15 degree, Venus 22 degree. क्या ये कंजंक्शन है या नहीं? Yes, it's a conjunction. Conjunction है भाई। जो मैंने वैल्यू दी उस वैल्यू के अकॉर्डिंग इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना आया? जो मैंने वैल्यू बोली खुद से, उसके अकॉर्डिंग इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है? 7 डिग्री, 7 है। और जो दीप्तांश है, दीप्तांश के अकॉर्डिंग उसका वैल्यू कितना आता है निकल के? 7.5, 7.5। तो ये जो हमारी वैल्यू निकल के आई है 7.5 से कम आ गई, मतलब ये उस क्राइटेरिया के अंदर आ गई जिस क्राइटेरिया के अंदर हमारा कंजंक्शन बनना चाहिए, तो हम इसको कंजंक्शन कंसिडर करेंगे। We will consider this as conjunction.
ठीक, क्लियर है? एक लास्ट प्रैक्टिस और करेंगे, उसके बाद में कंजंक्शन को समझेंगे, कंजंक्शन कैसे कार्य करता है। एक सेकेंड, Saturn 15 degree, Saturn 15 degree, Jupiter 24 degree, Saturn 15 degree, Jupiter 24 degree. बड़ा ट्रिकी सा है, लेकिन आंसर क्या है? आंसर यस है। क्यों? क्योंकि एग्जैक्ट जो वैल्यू है वो ही यहां पर एग्जैक्ट डिफरेंस है, जो वैल्यू है वही डिफरेंस है, मतलब यस। अब क्या है, ये जो दीप्तांश की वैल्यू है ना, ये टेस्टेड वैल्यू है। वेस्टर्नर्स ने, वेस्टर्नर्स बेसिकली जो वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजर्स हैं, उन्होंने इस वैल्यू को टेस्ट किया और उन्होंने पाया कि कहीं ना कहीं जो प्लैनेट है कंजंक्शन में वो इस तरीके से कार्य कर रहे हैं। कुछ चीजें टेस्ट हुई, टेस्ट के बाद भी पता चला, लेकिन मैं हमेशा एक बात जो बोली है वो फिर आप लोगों को बता रहा हूं कि ज्योतिष में कुछ चीजें ऐसी हैं जो टेक्स्ट पर आधारित हैं, जो ट्राइड हैं, टेस्टेड हैं, एक्सपेरिमेंट्स पर आधारित हैं, और कुछ एक्सपेरिमेंट्स ऐसे होते हैं जिनको हम खुद से स्टडी करते हैं, खुद कुंडलियों पर लगाते हैं। तो ऐसे एक्सपेरिमेंट्स में मैंने ये पाया है कि कई दफा हो सकता है आपका जो प्लैनेट है वो दीप्तांश के बिल्कुल बॉर्डर पर आ जाए। बॉर्डर पर आने का मेरा कहने का मतलब क्या है कि मान लीजिए कि दो प्लैनेट्स के दीप्तांश की वैल्यू आठ डिग्री आ रही है, एवरेज वैल्यू जो आ रही है वो आठ डिग्री आ रही है, लेकिन जो चार्ट के अंदर कंजंक्शन बन रहा है वो साढ़े आठ डिग्री का बन गया या नौ डिग्री का बन गया, तो इट मींस कि वो काफी क्लोज कंजंक्शन बन गया एज पर द जो हमारा दीप्तांश लॉजिक है। तो वहां पर हम थोड़ा सा अपना कॉमन सेंस ये लगा सकते हैं कि सामने वाले से वो चीजें पूछकर हम उस चीज पर सोच सकते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि बुक्स में लिख दिया है तो हमने सोचना ही नहीं है, बस हमने जी अपना दिमाग लगा लिया कि वो नौ डिग्री से जरा भी इधर हो गया हमें वो कंसिडर नहीं करना, ऐसा नहीं है। यस, हमें कुछ सर्टेन प्रिंसिपल्स, कुछ सर्टेन फॉर्मूलाज अपने पास रखने हैं as a as a protocol, but ऐसा नहीं है कि अपनी एनालिसिस के समय हम बिल्कुल उसी चीज को स्ट्रिक्टली ये रखें कि भैया ऐसा है तभी हम मानेंगे, अदरवाइज वो चीज कभी काम ही नहीं करेगी। ठीक है, इसलिए Astrology हमेशा ये कहती है, हमेशा एक फ्लेक्सिबल अप्रोच को फॉलो करिए। Astrology में ऑलवेज बी फ्लेक्सिबल। रिजिड हो गए, जिस दिन Astrology में रिजिड हो गए, गए, खत्म काम। रिजिडिटी नहीं चलती Astrology में। क्यों नहीं चलती? अब देखिए कितनी सारी बीमारियां हमें पता है, टीबी है, आ, क्या बोलते हैं, लंग्स की प्रॉब्लम है, किडनी है, फला फला है, दुनिया भर की चीजें हैं। किसी को पता था कि 2019 के बाद एक और बीमारी ऐड हो जाएगी Astrology में, कोरोना वायरस। अब उसकी भी स्टडी कीजिए, अब उसके भी पैरामीटर्स चेक करके देखिए। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं समय के साथ में वो चीज ऐड हो गई, समय के साथ वो चीज ऐड हो गई। इस फॉर्मूले को या इस थ्योरी को हम Astrology में क्या कहते हैं? देश काल पात्र। देश काल पात्र मतलब आप जिस जगह पर हैं, जैसे परिवेश में हैं, वहां पर कुछ चीजें अलग कार्य कर सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप किसी यूरोपियन कंट्री में हैं, वेस्टर्न कंट्री में हैं, और वहां किसी आदमी का हॉरोस्कोप पढ़ के आप बोल रहे हैं, आप तो बहुत रिलेशनशिप्स में रहे होगे, आपकी तो मैरिज है वो उठा पटक होके चल रही होगी, तो आपको नई बात नहीं बता रहे।
वो कल्चर ऐसा है, वो ट्रेडिशन ऐसा है। आप किसी को किसी ऐसे कंट्री में जाकर जिस कंट्री की जीडीपी कुछ नहीं है, जिसका आदमी मुश्किल से दिन में दो रोटी खा रहा है, उसका होरोस्कोप देखकर बोल रहे हैं आपके राजयोग है, आप तो कल को सीईओ बन जाएंगे, आप यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोल लेंगे, इंडस्ट्री डाल लेंगे। वो कहेगा भाई साहब पागल वाली बात क्यों कर रहे हो, मेरे को ये बता दो रात को खाना मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इंडस्ट्री तो डल गई जब डलेंगी। समझ गए? कहने का अर्थ क्या है कि जब आप ज्योतिष करने बैठते हैं तो एक चीज आपको हमेशा साथ अपने रखनी है, कॉमन सेंस। कहने का अर्थ क्या है, मान लीजिए आपके सामने दो कुंडलियां आ गई, एक एक बहुत नॉर्मल से लेबर की है जो बेचारा लेबर क्लास है, अपना काम कर रहा है, और एक ऐसे बच्चे की है जो ऑलरेडी एक मल्टी मिलियनेयर के घर में पैदा हुआ है। राजयोग दोनों की कुंडली में है, धनयोग दोनों की कुंडली में है। तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि अगर इसको राजयोग यानी कि इसका स्टेटस हाई होगा तो उसका स्टेटस हाई नहीं होगा। स्टेटस तो दोनों के हाई होने हैं, डेफिनेट सी बात है, क्योंकि कुंडली ने दोनों के दोनों को प्रॉमिस किया है कि आपको स्टेटस भी हाई मिलेगा, आपको राजयोग, आपको धनयोग भी मिलेगा। लेकिन यहां पर थोड़ा सा एक डिफरेंस हमने इस चीज को लेकर भी देना है। अब जो ऑलरेडी अब जो ऑलरेडी एक डेढ़ लाख करोड़ लिए बैठा है या हजार डेढ़ हजार करोड़ लिए बैठा है, वो जब अपना धनयोग लेकर आएगा, बहुत स्ट्रांग धनयोग लेकर आएगा, तो वो कहां पर पहुंचेगा? और वो व्यक्ति जो हार्डली दिन के जिसके घर में दस हजार रुपए आते हैं, उसके घर में यदि धनयोग लेके बच्चा पैदा हो गया और वो बच्चा कल को दस लाख रुपया कमा रहा है महीने का या बीस लाख कमा रहा है, तो आप उसको क्या कहेंगे? वो राजयोग नहीं है, वो धनयोग नहीं है। तो यहां पर आपको थोड़ा सा कॉमन सेंस हमेशा यूज करना है, इसलिए always be flexible, don't be rigid. ज्योतिष में रिजिडिटी आपको खा जाएगी, आप कंक्लूड नहीं कर पाएंगे चीजों को। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, कंजंक्शन क्यों इतना इंपॉर्टेंट है। कंजंक्शन को स्टडी करते समय दो चीजें ध्यान में रखनी है, दो चीजें ध्यान में रखनी। First first is the karak tattva of planet. First is the karak tattva of planet. कल विभूति जी ने क्वेश्चन किया था कि सर अगर कोई प्लैनेट हिट हो गया तो क्या उसके कारक तत्व भी सफर करेंगे क्या, बेशक उसकी लॉर्डशिप कुछ भी हो। तो मैं आप सब लोगों को उसी क्वेश्चन को थोड़ा एक्सटेंड करके बता दूं कि एक प्लैनेट ज्योतिष के अंदर सबसे पहले जो रिजल्ट देता है वो अपने कारक तत्व के देता है। लॉर्डशिप तो बहुत बाद की बात है।
फॉर एग्जाम्पल, कोई फीमेल है जो बच्चा एक्सपेक्ट कर रही है, फिफ्थ हाउस पिक्चर में नहीं आ रहा है, पंचम भाव पिक्चर में नहीं आ रहा है, लेकिन अचानक से चंद्रमा की दशा आ गई, तो चंद्रमा की दशा में एक फीमेल को बच्चा हो जाता है। ये मेरा पर्सनल ऑब्जर्वेशन है। अब आप पूछोगे सर ऐसा क्यों? बिकॉज चंद्रमा किस चीज का कारक है? मदर का कारक है। Moon is mother. तो चंद्रमा का जब पीरियड आएगा तो चंद्रमा can make you a mother, simple. अब मेल लोग ये सोच रहे होंगे हम तो नहीं मदर बन जाएंगे भाई चंद्रमा के पीरियड में। जरूरी नहीं है कि हर कोई फिजिकली मदर बने। कई मेल्स के अंदर एक मदरली इंस्टिंक्ट होता है। मदरली इंस्टिंक्ट मतलब जो केयर मदर से मिलती है वो केयर मेल कर रहा है। कब? जब चंद्रमा की दशा आती है। चंद्रमा किस चीज का कारक है? इमोशंस का कारक है। इसलिए चंद्रमा की दशा में आपको इमोशनल स्टेबिलिटी या इमोशनल अनस्टेबिलिटी से गुजरना पड़ेगा। चंद्रमा खराब है तो आप मेंटली अनरेस्ट में रहेंगे, चंद्रमा ठीक है तो आप मेंटली सुख में रहेंगे जब चंद्रमा की दशा आएगी। सिंपल सा है। सूर्य कारक किसका है? ईगो का है, सेल्फ रिस्पेक्ट का है, स्टेटस का है, फेम का है, गवर्नमेंट का है। इसलिए जब सूर्य की दशा आएगी आपको इन सब चीजों से काउंटर करना पड़ेगा, सब चीजों से आपके एनकाउंटर होंगे। अब, अब ये अलग बात है कि उस टाइम पर आपको गवर्नमेंट से फायदा मिलेगा कि नुकसान मिलेगा। आप, आप सेल्फ रिस्पेक्ट की बात करेंगे या ईगो की बात करेंगे, आप डिफेम होंगे या आपको फेम मिलेगा, ये एक अलग, ये एक अलग विषय है। लेकिन कारक तत्व अपना काम अवश्य करेगा। ऐसे ही जब मंगल का पीरियड आएगा, मार्स का पीरियड, मार्स क्या है? मार्स एग्रेशन है, एनर्जी है, एक्शन है, रिएक्शन है, फाइट्स हैं, आर्ग्यूमेंट्स हैं, कॉन्फ्लिक्ट है। इसलिए आप जितने लोग इस समय मंगल की दशा से गुजर रहे हैं वो या तो पूरे एक्शन में काम कर रहे होंगे या इस टाइम उनका पूरा एग्रेशन जो है वो चरम सीमा पर होगा। पूरा गुस्से में बात करना, गुस्से में रहना, लड़ना, लड़ाई के लिए तैयार रहना। दूसरे लोग भी ये कहेंगे यार ये तो सींग को बिल्कुल ही सामने करके रखता है, ऐसा लगता है जैसे अभी आके कर देगा काम तमाम। क्यों? गुस्से में रहता है व्यक्ति। किस लिए? क्योंकि मंगल कारक है किसका? एंगर का। दूसरी तरफ अगर मंगल पॉजिटिवली काम कर रहा है तो यही व्यक्ति एक्शन ओरिएंटेड हो सकता है, ये व्यक्ति हमेशा तैयार रह सकता है किसके लिए कि भाई मेरे को कार्य मिले और मैं उस कार्य को संपन्न करूं। इसलिए सर्जरी, एक्सीडेंट्स, ये किसके कारक है? इसका भी कारक मंगल ही है। इसलिए जो लोग मंगल की महादशा से गुजरते हैं, बहुत हद तक पॉसिबल होता है कि उनके एक्सीडेंट्स हों या उनकी सर्जरीज हो जाए। चेक कीजिए, आप लोग जब अपनी मंगल की दशा से गुजरे होंगे तो you might have gone through some surgery और सम एक्सीडेंट, कुछ भी, कैसा भी। हाँ, मंगल वेल प्लेस्ड है तो हम ये नहीं कहेंगे, लेकिन अगर मंगल में जरा भी खराबी रहेगी तो डेफिनेटली आपको एनकाउंटर होगा ये चीज, आपको आएगी प्रॉब्लम, चाहे सर्जरी की आए चाहे कैसे, ठीक है। तो ये बेसिकली कुछ ऐसे चीजें हैं, ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपको आप अवॉइड नहीं कर सकते। अब राहु का पीरियड है किसी का, अभी राहु का पीरियड है, राहु के पीरियड में क्या होता है कि मान लीजिए किस चीज का कारक है राहु? राहु कारक है अटैचमेंट का, राहु कारण है, कारक है अनऑर्थोडॉक्स चीजों का, राहु कारक है अनकंट्रोल्ड डिजायर का, राहु कारक है फॉरेन चीजों का। इसलिए जब राहु की दशा आएगी, <coughs> एक्सक्यूज मी, जब राहु की दशा आती है तो नॉर्मली आदमी फॉरेन प्लेस पे चला जाता है या फॉरेन ट्रेवल्स उसके होते हैं। क्यों? क्योंकि कारक है, अपने रिजल्ट देगा वो। मान लीजिए राहु की दशा लेकर कोई व्यक्ति आपके पास आया और बोला कि भाई मेरी राहु की दशा चल रही है, मैं फौरन जा सकता हूं? आप बोल दीजिए बिल्कुल जा सकते हो। क्यों? क्योंकि कारक है प्लेनेट का, आप एफर्ट्स मारेंगे आप फौरन चले जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपको ले जाएगा राहु। राहु की दशा में किसी आदमी को समझाना इज लाइक कौन सा मुहावरा, भैंस के आगे बीन बजाना। क्यों? क्योंकि राहु क्या है? राहु एडमेंट है, राहु एडमेंट है, राहु अनकंट्रोल्ड डिजायर है, चाहिए तो चाहिए। इसलिए जितने भी आप लव अफेयर्स देखोगे, और लव अफेयर्स भी कैसे, जहां पे आप आप पाएंगे कि कोई इंटर रिलीजन में चला गया, यानी कि हिंदू है वो मुस्लिम से कर रहा है, मुस्लिम है वो क्रिश्चियन से कर रहा है, या मुस्लिम है वो हिंदू से कर रहा है, तो इंटर रिलीजन एक बहुत बड़ी चीज है, आम चीज नहीं है, आम चीज नहीं है। किसी भी धर्म में आप इंटर रिलीजियस कुछ भी कर रहे हैं तो ये बड़ा एक बड़ा इशू हो जाता है। लेकिन राहु की दशा में आपको ये चीज मिलेगी करते हुए। क्यों? क्योंकि वहां पे राहु तो अनकंट्रोल्ड डिजायर है, उसको तो चाहिए।
उसको नहीं समझ में आएगी बात। इसलिए राहु की दशा में बच्चों पर विशेष ध्यान रखना पड़ता है, टीनेजर्स पर विशेष ध्यान रखना पड़ता है। और राहु को कंट्रोल करने का सिर्फ एक ही तरीका है, शांति और विजडम, यानी कि मून और जुपिटर। राहु की दशा में कोई बच्चा अगर एडमेंट हो गया तो आपकी जिद, आपकी मार, आपकी फटकार उसको नहीं सुधार सकती, ये मान लीजिए। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आप अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं। क्यों? क्योंकि राहु को ये सब चीजें नहीं पता, राहु को नहीं पता। हाँ, राहु के खत्म होते ही, राहु की दशा खत्म होते ही ठीक कौन आ जाता है? जुपिटर। आराम से जाओ, बच्चे के सर पे हाथ रखो, बच्चा एक सेकंड में मान जाएगा। क्यों? क्योंकि जुपिटर आ गया। राहु में मना ही नहीं सकते, मना रहे हो तो अपना भी टाइम खराब कर रहे हो, उसका भी कर रहे हो। जुपिटर किस चीज का कारक है? ग्रोथ का कारक है, विजडम का कारक है, प्रोस्पेरिटी का कारक है, एजुकेशन का कारक है, और बच्चे का भी कारक है, चाइल्ड। इसलिए बृहस्पति अपनी दशा में ये सब कुछ दे सकता है। नेगेटिव रूप में क्या दे सकता है आपको? अगर बहुत नेगेटिव हो गया कुंडली में तो क्या दे सकता है? कैंसर दे सकता है। पॉजिटिव है तो क्या दे रहा है और नेगेटिव है तो क्या दे रहा है, ये देख लीजिए। अनकंट्रोल्ड वेट दे देगा, वेट इतना बढ़ जाएगा अपने वेट से परेशान हो जाओगे। लोग कहते हैं कि जुपिटर वेट बढ़ाता है। एक्चुअली जुपिटर का वेट बढ़ाना is a negative form of Jupiter, not positive form. Expansion का मतलब ये नहीं है कि जी बॉडी वेट एक्सपेंड हो रहा है तो वही एक्सपेंशन है, उसको एक्सपेंशन मत लीजिए, वो नेगेटिव एक्सपेंशन हो गया। क्यों? क्योंकि अगर वेट आपका जुपिटर ने आपका बीएमआई से ऊपर कर दिया, बीएमआई समझते हैं आप लोग, बॉडी मास इंडेक्स, कि इतनी हाइट पे इतना वेट होना चाहिए, अगर उसके ऊपर जुपिटर आपका वेट लेकर जा रहा है तो डेफिनेटली जुपिटर आपका नेगेटिव काम कर रहा है। इसलिए आप देखेंगे कि जिन लोगों का जुपिटर लगन में होता है वो मैक्सिमम केस में ओवरवेट हो जाते हैं। लेकिन आप ऐसे भी लोग देखोगे जिनका जुपिटर लगन में रहता है लेकिन उसके बावजूद भी वो ओवरवेट नहीं रहते, वो बिल्कुल ठीक रहते हैं। इससे क्या पता चलता है, ये जो बिल्कुल फिट बैठे हैं इनका जुपिटर सही कार्य कर रहा है, और ये जो नेगेटिव लिए बैठे हैं इनका जुपिटर नेगेटिव काम कर रहा है।
सैटर्न किस चीज का कारक है? सैटर्न कर्म कारक है, प्रोफेशन का कारक है। सैटर्न बीमारी का कारक है, सैटर्न दुख का कारक है, पीड़ा का कारक है, मिजरी का कारक है, ग्रीफ का कारक है। इसलिए जब सैटर्न का पीरियड आएगा तब आप ये सब चीजों को एक्सपीरियंस करेंगे, पॉजिटिव या नेगेटिव फॉर्म में। वो आपको पता है कैसे पॉजिटिव या नेगेटिव होता है। मरकरी किस चीज का कारक है? इंटेलेक्ट का कारक है, नेटवर्किंग का कारक है। इसलिए जब कोई आदमी मरकरी की दशा से गुजरता है उस टाइम उसका खूब मन करता है, चलो इससे मिलूं, उससे मिलूं, इससे बात करूं, उससे बात करूं, यारों दोस्तों में रहूं, ये सब चीजें। और देखिए ईश्वर ने ये विधि का विधान कैसा बनाया है कि मरकरी के ठीक बाद, मरकरी के ठीक खत्म होते ही छह साल के लिए देखिए किसकी दशा आती, केतु की आ जाती है। मतलब एक आदमी जो इतना मिला जुला होता है, इतनी नेटवर्किंग की होती है, अचानक से वो क्या कहता है, अरे यार कुछ नहीं रखा यार, छोड़ो ना, क्या बात करनी किसी से, क्या काम करना, सब बेकार है, सब ऐसी है, सब वैसी है, सब मोह माया है। उस टाइम तो कुछ टाइम के लिए संत हो जाता है ना वो। क्यों? क्योंकि केतु का कारक है ये, केतु इन सब चीजों का कारक है, तो वो आदमी वैसे ही कार्य करेगा। शुक्र जब आएगा, शुक्र क्या करेगा? रिलेशनशिप में डाल देगा। अगर पॉजिटिव है तो आपको लग्जरी देगा, पैसा देगा, कंफर्ट्स देगा, और अगर नेगेटिव रोल प्ले कर रहा है तो आपकी लस्ट को इतना बढ़ा देगा कि आप अनएथिकल रिलेशंस में चले जाएंगे, आपका रिलेशनशिप कहीं ना कहीं फॉर्म हो जाएगा। और वैसे तो शुक्र का पीरियड रिलेशनशिप के अंदर डाल ही देता है व्यक्ति को। क्यों? बिकॉज शुक्र इज द कारक ऑफ रिलेशनशिप। मैरिज का भी कारक शुक्र ही है। इसलिए जिस व्यक्ति की मैरिज ना हो रही हो, काफी टाइम हो गया और शुक्र की महादशा आ गई, कोई नंबर भी नहीं ले रहा है, शादी से जुड़ा हुआ, तो भी मैरिज करा देगा। तो ये सब कुछ चीजें हैं जो कारक के रूप में अपना काम करती हैं, कारक के रूप में अपना रोल प्ले करती हैं, राइट। अब देखिए कंजंक्शन को स्टडी कैसे करना होता है। चलिए अपना हॉरोस्कोप दीजिए, यहाँ पर कोई भी आदमी अपना हॉरोस्कोप यहाँ पर पोस्ट कर दीजिए।
आहा, ये निकल के आया, कंट्रोल वी हो गया, सीधे लिखा नहीं, ठीक है। ये उनतीस चार तिरासी सुबह के साढ़े नौ बजे, पौड़ी गढ़वाल। मुकेश जी बैड लक, आज आप थोड़ा सा लेट जागे, आपने कंट्रोल सी और कंट्रोल वी छोड़ दिया एक्चुअली, ठीक है। आगे से आप ध्यान करके रखिएगा, वो सीधे चिपका दीजिएगा। उनतीस चार तिरासी सुबह के साढ़े नौ बजे, उनतीस चार तिरासी। देखिए ऐसा है, मैं आप सब लोगों को एक चीज़ पहले क्लियर कर दूं कि अभी जो हम कर रहे हैं, अभी हम स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। अभी हम लोग स्टडी कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये पर्सनल क्वेश्चंस और ये कि ऐसा नहीं है या ऐसा है उसकी बात नहीं है। अभी हमारा जो मकसद है वो कंजंक्शन को समझना है, कंजंक्शन के टेक्निकल एस्पेक्ट को जानना है कि कंजंक्शन क्या है और कैसे कार्य करता है, ठीक है। चलिए अभी दो मिनट का जरा ब्रेक लेंगे कुछ वजह से और फिर अपना स्टार्ट करते हैं। तब तक आप लोग अपना अपना कुछ सोच आ रहा है चार्ट को देखकर या कुछ समझ रहे हैं तो समझ लीजिए।
चलिए जी, आपने स्टडी कर लिया होगा काफी हॉरोस्कोप को। देखिए यहां पर प्रथम भाव का स्वामी कौन है? फर्स्ट लॉर्ड कौन है? मरकरी। ठीक है, फर्स्ट लॉर्ड इज मरकरी।
क्या ये बच जाएंगे? अरे ऐश्वर्या खन्ना जी, आपने बहुत गलत टाइम पे क्वेश्चन डाल दिया एक्चुअली। ये बावन मिनट पे आपने नहीं पूछना चाहिए था ये क्वेश्चन, आपने गलत पूछ लिया आपने, क्या बोलूं मैं। चलिए इस पे करेंगे बात, थोड़ा सा मुश्किल है, थोड़ा सा मुश्किल है, आपने गलत टाइम पे पूछा है, लेकिन स्टिल अभी के लिए मैं इतना बोल देता हूँ, वेंटिलेटर पे हैं तो नारायण कवच अगर आसपास उनके है तो नारायण कवच को चला दीजिए, ठीक है। नारायण कवच उनके कानों में चला जाए किसी तरीके से, इतना कर दीजिए। अगर कुछ चमत्कार हुआ उसी से हो सकता है, अदरवाइज कंडीशन ठीक नहीं है। बिना डेट ऑफ बर्थ के ही मैं बोल रहा हूँ ये चीज़, आपने गलत टाइम पे डाला, ठीक है। इनको बोलिए नारायण कवच चला दें। चलिए, तो ये फर्स्ट लॉर्ड जो है, first lord that is Mercury. Mercury का कंजंक्शन किसी के साथ नहीं है, मरकरी का कंजंक्शन किसी के साथ में नहीं है, ठीक है। सेकंड लॉर्ड पर आ जाइए, अभी हम सिर्फ कंजंक्शन स्टडी कर रहे हैं तो कंजंक्शन पर ही रहेंगे। सेकंड लॉर्ड पर आ जाइए। Second lord is, second lord is moon, second lord is moon. Moon किसके साथ में कंजंक्ट है? पहले तो दीप्तांशा में जो रेंज मैंने आपके साथ में डिस्कस की थी, वो दीप्तांशा रेंज के अकॉर्डिंग देखिए कि क्या मून का जुपिटर के साथ कंजंक्शन बन रहा है या नहीं बन रहा, क्योंकि अगर बन रहा है तभी हम आगे जाएंगे, उसको कंजंक्शन लेंगे, अन्यथा नहीं लेंगे, ठीक है। बन रहा है, यस। तो सेकंड लॉर्ड किस चीज का है? सेकंड लॉर्ड क्या देता है हमें? वेल्थ। सेकंड लॉर्ड हमें क्या देता है? वेल्थ देता है, ठीक। अरे मारक, मारक की बात छोड़िए अभी, अभी ये मारक वारक की बात मत कीजिए यार। अभी आदमी को पहले, आदमी जी तो ले ढंग से, मारक का शब्द आप पहले ले आते हैं, मारक मत बोलिए। सेकंड लॉर्ड वेल्थ है, वेल्थ का कारक चंद्रमा, यानी कि वेल्थ यहां पर चंद्रमा दे रहा है। चंद्रमा किसके साथ में कंजंक्ट हो गया? जुपिटर के। अब जुपिटर की लॉर्डशिप देखिए यहां पर, जुपिटर की लॉर्डशिप कौन कौन से घर हैं? सेवेंथ लॉर्ड, जुपिटर कौन से घर का लॉर्ड है? सेवेंथ लॉर्ड है, और, और टेंथ लॉर्ड है।
सेवन एंड टेन का लॉर्ड है, मतलब ये व्यक्ति, ये व्यक्ति बिजनेस के द्वारा और अपने प्रोफेशन के द्वारा धन कमाएगा। ये व्यक्ति अपने बिजनेस और अपने प्रोफेशन के द्वारा धन कमाएगा। कहने का मतलब, जब टेंथ लॉर्ड और सेकंड लॉर्ड कंजंक्ट हो जाते हैं तो व्यक्ति अपने प्रोफेशन में अच्छा धन कमाता है। व्यक्ति अपने प्रोफेशन में अच्छा धन कमाता है। ठीक। अब यहां पर टेंथ लॉर्ड कौन है? टेंथ लॉर्ड, अगर हमें, अभी तो हमने चलो धन की बात करी, अभी तो हमने धन की बात करी, अभी हम टेंथ लॉर्ड की बात करते हैं। टेंथ लॉर्ड क्या दिखाता है? कर्म को दिखाता है। टेंथ लॉर्ड कर्म को दिखाता है, प्रोफेशन को दिखाता है। टेंथ लॉर्ड कौन है इस कुंडली में? जुपिटर है। जुपिटर किसके साथ में कंजंक्ट है? जुपिटर का कंजंक्शन किसके साथ है? चंद्रमा के साथ है। अब मैं आप लोगों से यस या नो पूछूंगा, आप मेरे को यस या नो करते जाइएगा। ये व्यक्ति जिसका ये चार्ट है, क्या ये अपना फैमिली बिजनेस कर सकता है? क्या ये फैमिली बिजनेस में हो सकता है? यस। जो ये काम करेगा, ये व्यक्ति जो काम करेगा, उसके अंदर इसकी फैमिली का इन्वॉल्वमेंट हो सकता है। ये व्यक्ति जो भी कार्य करेगा, इसका फैमिली का इन्वॉल्वमेंट रह सकता है उसमें। यस। क्यों? क्योंकि टेंथ लॉर्ड जुपिटर है, सेकंड लॉर्ड चंद्रमा है। क्या ये व्यक्ति चंद्रमा से जुड़ी हुई चीजों का कार्य कर सकता है? जो चंद्रमा जिनका कारक तत्व है, लाइक फूड हो गया या लिक्विड आइटम्स हो गया, या मतलब जो भी चीजें चंद्रमा की जो कारक में आती हैं, क्या ये उनसे जुड़ा हुआ कार्य कर सकता है? यस, कर सकता है। एडवाइजेबल है, एडवाइजेबल है। कहने का अर्थ क्या है? कुंडली एक है, लेकिन एक ही कुंडली पर हमने चंद्रमा को लेकर कितनी सारी चीजें बोली। हमने क्या चीजें पकड़ी? हमने दो चीजें पकड़ी। एक पकड़ा हमने चंद्रमा का कारक तत्व, दूसरा हमने पकड़ा चंद्रमा की लॉर्डशिप। कहने का अर्थ क्या है? हमने प्रिडिक्शन के रूप में सामने वाले से क्या पूछा? हाँ भैया, क्या ये फैमिली बिजनेस के अंदर है?
क्या इनकी फैमिली का इन्वॉल्वमेंट काम के अंदर रहा है, क्या इनका जो काम है वो चंद्रमा से उसने रिलेशन रखा है क्या, बनाया है क्या। तो इस तरीके से आपको सामने वाले की चीजों की क्लैरिटी मिलेगी कि वो कंजंक्शन काम कर रहा है या नहीं। ठीक है, तो ये जिसने भी कुंडली बनाई है वो बताइए कि भाई मतलब ये जो टेंथ लॉर्ड के साथ में जो रिलेशन बना है वो ठीक बना है कि नहीं कुंडली के अकॉर्डिंग। आंसर ही बंद हो गया मेरे ख्याल से। ये किसने भेजी है? मीनू जी ने भेजी है। ये शायद वही हैं जो कल पूछ रहे थे कि बहुत काम खराब हो गया है, ये हो गया है, वो हो गया है। मीनू जी टेंशन में मत आइए, उसकी बात बाद में करेंगे। पहले ये बताइए कि ये जो अभी हमने स्टडी किया है वो क्लियर हो रहा है, वो इस चार्ट के साथ रिलेशन बना रहा है या नहीं बना रहा। सिंपल, यस या नो। जरूरी नहीं है, गलत भी हो सकता है, ऐसा कोई हम कोई वो थोड़ी ना है, लेकिन आप क्लैरिफाई तो करेंगे उसको। चलो बाद में क्लैरिफाई होगा जब होगा, आ ही नहीं रहा। चलिए मान लीजिए, मान लीजिए गेंस की बात है, मान लीजिए गेंस की बात है, गेंस का लॉर्ड कौन है? मान लीजिए गेंस की बात है तो यहां पर गेंस का लॉर्ड कौन है? गेंस का लॉर्ड है, गेंस का लॉर्ड है मार्स। अब जो मैं आपसे पूछूं आप वही चीजें मेरे को बताइएगा। क्या इस व्यक्ति को गवर्नमेंट से लाभ हो सकता है? क्या इस व्यक्ति को गवर्नमेंट से लाभ हो सकता है? ठीक है। क्या इस व्यक्ति को कमीशन के द्वारा लाभ हो सकता है? कमीशन से, टूर एंड ट्रैवल से या मार्केटिंग से क्या इसको लाभ हो सकता है? यस और नो? यस, हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है।
क्यों? क्योंकि इलेवेंथ लॉर्ड कौन है? इलेवेंथ लॉर्ड मार्स है। थर्ड लॉर्ड कौन है? सूर्य है। सूर्य क्या क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? कमीशन को कर रहा है, टूर एंड ट्रेवल को कर रहा है, और साथ में सूर्य के अपना कारक तत्व क्या है? सूर्य का कारक तत्व है गवर्नमेंट, सूर्य का कारक तत्व है पिता। ठीक है जी, समझ में आ रही है बात कि हमने दो चीजों को यहां पर की लिया है, एक कारक तत्व को, दूसरा मिलिट्री से भी। गिरीश तिवारी जी मिलिट्री से लाभ ऐसे नहीं बोलेंगे, मिलिट्री से लाभ ये तब कंसिडर किया जाता जब मंगल थर्ड लॉर्ड होता। यहां पर इलेवेंथ लॉर्ड मंगल है, तो इलेवेंथ लॉर्ड मंगल तो क्या बोलते हैं आपका मिथुन लगन के अंदर भी होगा, मकर लगन के अंदर भी होगा। तो हम ऐसा नहीं बोल सकते कि हर मिथुन लगन वाले को या हर मकर लगन वाले को मिलिट्री से लाभ होगा या जो मंगल की चीजें उनसे लाभ होगा, ऐसा नहीं बोल सकते। हाँ, वो एक वो एक पॉसिबिलिटी बन सकती है, बट ऐसा नहीं है कि उसको डेफिनेटली हमने बोलना ही बोलना है। ठीक है, ऐसा नहीं है। तो इस तरीके से सर ये डिग्रीज कहाँ रिटर्न है? ये डिग्री सामने लिखी हुई है, मार्स तेईस डिग्री और सन चौदह डिग्री, आप देखिए चार्ट में, चार्ट के अंदर साफ साफ रिटर्न है, ये चार्ट के अंदर साफ साफ रिटर्न है। दीपा गुप्ता जी आपने सही कहा, ये फाइनेंसर हो सकते हैं बिकॉज टेंथ लॉर्ड जो है, जो दशम भाव का स्वामी है, वो छठे में गया, उसको लेकर आप जो बोल रहे हैं वो फाइनेंसर्स हो सकते हैं, फाइनेंसर। लेकिन यहाँ पर हम जुपिटर का सिक्स्थ हाउस से भी ज्यादा जो जुपिटर पर प्रभाव लेंगे वो किसका लेंगे? वो सिक्स्थ हाउस का लेंगे या चंद्रमा का लेंगे? यहाँ पर हम चंद्रमा का प्रभाव लेंगे। ठीक है, यहाँ पर चंद्रमा का प्रभाव लेंगे। ये इस तरीके से नहीं लिया जाएगा, 23 प्लस 14 नहीं लिया जाएगा। ये ये सबसे पहले मार्स और सन के बीच का डिफरेंस देखा जाएगा कितना है। ये 14 minus twenty three is equal to nine degree है। फिर क्या होगा, फिर जो दीप्तांशा के अंदर जो हमने डिग्रीज ली हैं मार्स की और सन की, उसको डिवाइड करके जो एवरेज वैल्यू आएगी उस एवरेज वैल्यू को इस डिफरेंस के साथ कंपेयर किया जाएगा। That is the process.
चलिए, तो आप लोगों को समझ में आया, सभी लोगों को कारक तत्व का रोल समझ में आ रहा है थोड़ा थोड़ा, लॉर्डशिप का रोल समझ में आ रहा है थोड़ा थोड़ा, ठीक है। जिन्होंने चार्ट दिया वो तो चले ही गए मीनू जी, तो एक बार चार्ट पोस्ट किया उन्होंने, कंट्रोल वी किया, फिर कंट्रोल वी के बाद कीपैड ही काम करना बंद कर गया। अच्छा ठीक है मीनू जी, मैंने, आप सुन रहे थे जब ये चार्ट डिस्क्राइब हो रहा था तो मैंने आपसे पूछा था कि ये टेंथ लॉर्ड को लेकर हमने कुछ बातें यहाँ पर की थी, वो चीज़ें यहाँ पर मैच की इस चार्ट से, बस इतना था और कुछ नहीं। मैच कर रही हैं, अच्छी बात है। सॉल्यूशंस की बात बाद में करेंगे, अभी फिलहाल यही ज़रूरी था कि वो चीज़ें मैच करें। बेसिकली हमारा पॉइंट यहाँ क्या निकल के आया, हमारे पॉइंट का निष्कर्ष ये है कि जब भी आप कोई कंजंक्शन रीड करेंगे तब आप दो चीज़ों पर फोकस करेंगे, एक प्लैनेट का कारक तत्व, दूसरा प्लैनेट की लॉर्डशिप। अब कारक तत्व और लॉर्डशिप से मतलब क्या है? <clears throat> देखिए, एजुकेशन या टीचिंग का कारक प्लैनेट कौन है? टीचिंग का कारक प्लैनेट कौन है? जुपिटर। सिंपल सी बात है, गुरु बृहस्पति। नो क्वेश्चंस, अभी क्वेश्चंस मत डालिए, बीच में फ्लो ब्रेक होता है, प्लीज प्लीज मुकेश जी अभी क्वेश्चन मत डालिए। देखिए, टीचिंग का कारक ग्रह कौन है? जुपिटर है। मान लीजिए आप लोगों ने टीचिंग करनी है, मान लीजिए आप लोगों का मन टीचिंग करने का है कि सर हमें टीचिंग करना है। अब आप लोग सोचेंगे कि अच्छा टीचिंग का है, इसका मतलब टीचिंग में जुपिटर का इन्वॉल्वमेंट आएगा और हाउसेस के रूप में किस किस का इन्वॉल्वमेंट आ जाएगा, फोर्थ का और नाइन्थ का।
मतलब आप जब भी किसी चीज पर फोकस करेंगे, किसी काम पर फोकस करेंगे, तो आप तीन चीजों को सेपरेट कर लीजिए। तीन चीजें क्या? एक तो, एक तो सेपरेट कर लीजिए कि कौन सा प्लैनेट उसका कारक है, दूसरा, दूसरा के हाउस कौन सा इन्वॉल्व है। तो आप में से किसी ने मेरे सामने कुंडली रख दी या आपके सामने कोई कुंडली रख के बैठ गया और उसने आपसे क्वेश्चन कर दिया कि जी मैं, मैं क्या मैं टीचिंग कर सकता हूं। आपने देखा उसका टेंथ लॉर्ड ना तो फोर्थ में है, ना नाइन्थ में है, ना ही फोर्थ और नाइन्थ लॉर्ड के साथ में टेंथ लॉर्ड का कोई रिलेशन बन रहा है, लाइक कंजंक्शन भी नहीं है और एस्पेक्ट भी नहीं है, और वो आदमी आपसे कह रहा है जी मैंने तो करनी है। तो अब आपके पास ऐसा कौन सा फॉर्मूला बचता है अभी भी जिसके बाद आप ये कह सकते हैं कि ये व्यक्ति टीचिंग कर सकता है? Only and only one option is there. क्या? कि टेंथ लॉर्ड के साथ में किसका कंजंक्शन हो जाए? बृहस्पति का कंजंक्शन हो जाए, जुपिटर का कंजंक्शन हो जाए। तो जुपिटर किस चीज का कारक है? गुरु, टीचिंग का कारक है। किसके साथ में कंजंक्ट हो गया? टेंथ लॉर्ड, मतलब आपके कर्म भाव के स्वामी के साथ कंजंक्ट हो गया। आप साफ कह सकते हैं हाँ आप टीचिंग कर सकते हैं, यस डेफिनेटली। वहीं आपके पास कोई होरोस्कोप आया, बोला क्या मैं अच्छा एस्ट्रोलॉजर बन पाऊंगा? आपने देखा, देखो विश्व मोहन रे जी, आपने वही बात कर दी जो मिलिट्री वाली बात थी कि जो भी मिथुन लगन होगा वो सब आदमी टीचिंग कर सकता है क्या, जो मीन लगन वाला होगा वो सब टीचिंग कर सकता है क्या? नहीं। देखिए क्या होता है, लगन के अंदर जो आपके लगन के अंदर जो राशि जिस भाव में बैठती है वो अपना प्रभाव देती है। यस इट गिव्स. मतलब जो मिथुन लगन वाला हो सकता है वो टीचिंग जैसे कार्यों में जा सकता है, पॉसिबिलिटी है। स्कॉर्पियो लगन वाला गवर्नमेंट जॉब ले सकता है या गवर्नमेंट के अंदर कोई अथॉरिटेटिव पोस्ट पर जा सकता है, यस पॉसिबिलिटी इज देयर. लेकिन जो प्लैनेट्स के साथ में कंजंक्शन है, जो प्लैनेट्स के साथ में रिलेशन है, सबसे पहले हमने उसको तवज्जो देनी है, बाद में उस पर जाना है। ऐसे नहीं है कि डायरेक्ट चले गए। ऐसे तो फिर हम सीधा कुंडली ले, हम एक वो क्या बोलते हैं वो निकाल देते हैं, एक, एक एडवाइजरी जारी कर देते हैं कि भैया मिथुन लगन वाले को बोलो वो शुरू से ही अपना टीचिंग लाइन चूज कर ले।
वो चक्कर में ही क्यों पड़े इतने सारे प्लेनेटरी पोजीशंस के कि उसका प्लेनेट ये यहाँ पड़ा है वहां पड़ा है। हम हर स्कॉर्पियो लगन वाले को बोल देते हैं भैया तुम बचपन से ही गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करो, तुम तो लिखवा के लाए हो कि गवर्नमेंट जॉब मिलेगी। नहीं, ऐसा नहीं है। प्लेनेटरी पोजीशन पहले अपना कार्य करती है। दूसरी बात, अभी मैंने बात की कारक तत्व की, कौन सा कारक कौन सी चीजों के साथ कंबाइंड है। फॉर एग्जाम्पल <clears throat> मान लीजिए आपको छोटी छोटी प्रेडिक्शन करनी है, कारक के बेसिस पे करनी है। कैसे करेंगे? फर्स्ट हाउस लॉर्ड, प्रथम भाव का स्वामी, प्रथम भाव का स्वामी किसको दर्शा रहा है कुंडली में? आपको दर्शा रहा है, सेल्फ को दर्शा रहा है। आपके प्रथम भाव का स्वामी कंजंक्ट हो गया सूर्य के साथ। आपके प्रथम भाव का स्वामी कंजंक्ट हो गया सूर्य के साथ। किससे नेचर मिलता है आपका? पिता से मिलता है। आप फादर के जैसे। फर्स्ट लॉर्ड, प्रथम भाव का स्वामी कंजंक्ट हो गया मून के साथ, मदर जैसे हैं आप। सिंपल सिंपल कारक थ्योरी यूज कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे। फॉरेन का कारक कौन है? राहु। टेंथ लॉर्ड कंजंक्ट हो गया किसके साथ? राहु के साथ। आप अपना करियर फॉरेन कंट्री में बना सकते हैं, बेशक टेंथ लॉर्ड ट्वेल्थ में नहीं है तो भी, टेंथ लॉर्ड ट्वेल्थ लॉर्ड के साथ कंजंक्ट नहीं है तो भी, तब भी बना सकते हैं। सिर्फ कारक थ्योरी चल रही है। आप एस्ट्रोलॉजर बनना चाहते हैं, उच्च कोटि के एस्ट्रोलॉजर बनना चाहते हैं, ना आपका टेंथ लॉर्ड फिफ्थ में है, ना आपका टेंथ लॉर्ड नाइन्थ में है, ना ही फिफ्थ और नाइन्थ के साथ आपका कंजंक्ट है, लेकिन टेंथ लॉर्ड का टेंथ लॉर्ड का रिलेशन बन गया केतु के साथ, केतु के साथ कंजंक्ट हो गया tenth lord. Yes, definitely you can, बहुत बढ़िया बन सकते हैं, बहुत अच्छा कर सकते हैं astrology के अंदर। बट बट किंतु, किंतु शब्द क्यों आया? कंजंक्शंस जिसको आप स्टडी करेंगे उसके बीच का डिग्री डिफरेंस कितना है ये नहीं भूलना है, ये नहीं भूलना है। एक प्लैनेट एक डिग्री पर है, दूसरा प्लैनेट उनतीस डिग्री पे है, तब भी आप बोले जा रहे हो बोले जा रहे हो, कोई फायदा नहीं है।
सामने वाला मना कर देगा। पराशरी जब करो तब ठीक है, उसको कंसिडर कर लो, बट यहां पर नहीं। ऐसे ही ऐसे ही मैं आपको जो मैं आप लोगों को जो एक सोचने का तरीका दे रहा हूं उसको थोड़ा सा आप ध्यान से सुनना है। बहुत इंपॉर्टेंट चीजें आपको बता रहा हूं मैं कंजंक्शन के बारे में। अभी तक मैं दो चीजों पर चला, लॉर्डशिप और लॉर्डशिप के साथ जो प्लैनेट कारक के रूप में इन्वॉल्व है वो, और उसका जो लॉर्डशिप है वो। अब मैं सिर्फ और सिर्फ कारकों की कंजंक्शन आपको बताऊंगा कि दो प्लैनेट यदि कंजंक्शन में है वो कैसे कार्य कर रहे हैं। और यहां पर एक ही चीज का उपयोग आएगा, यहां पर ना कोई बुक काम करेगी ना कोई थ्योरी काम करेगी, यहां पर सिर्फ एक चीज काम करेगी, वो है आपकी कॉमन सेंस। क्यों? सिंपल, हम सिर्फ काम पर रहते हैं, ठीक है। प्रोफेशन, प्रोफेशन यानी कि कर्मा बहुत बड़ी चीज है आज की डेट में। आदमी कोई कुछ भी कहे, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस लाइफ में इसी की है। चलिए कैसे काम करती है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल हम कर्म की बात करें, मैं भूल जाता हूं आप किस लगन के व्यक्ति हैं, मैं भूल जाता हूं आपकी प्लेनेटरी प्लेसमेंट में लॉर्डशिप किस प्लेनेट की क्या है, मैं सब चीजें भूल गया। बस मेरे को एक चीज समझ में आती है कि आपकी कुंडली में प्लैनेट किसके साथ में कंजंक्ट है। मैं सिर्फ कंजंक्शन पे चलूंगा और कुछ नहीं। सैटर्न, सैटर्न इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं कर्म कारक। इसको क्या कहते हैं? कर्म कारक। मतलब ये नेचुरल कारक है प्रोफेशन का आप सब लोगों के लिए, मेरे लिए भी, आपके लिए भी, हम जितने भी लोग यहां पर बैठे हैं सब लोगों के लिए नेचुरल कर्म कारक जो है वो सैटर्न है, है कि नहीं? ठीक है। गवर्नमेंट का कारक कौन? सूर्य। जिस व्यक्ति की कुंडली में, जिस व्यक्ति की कुंडली में सैटर्न और सन कंजंक्ट होंगे वो आदमी गवर्नमेंट जॉब में हो सकता है, अन्यथा, अन्यथा वो अपने काम के अंदर गवर्नमेंट की डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट को डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट होगी गवर्नमेंट की। दूसरा, वो वो काम भी कर सकता है, वो वो प्रोफेशन भी चूज कर सकता है जो उसके फादर ने किया हो। सैटर्न सन, सन कौन है? फादर। सैटर्न क्या है? प्रोफेशन, कर्म कारक। मतलब सैटर्न सन का कॉम्बिनेशन, मतलब ये आदमी अपने फादर के प्रोफेशन को कंटिन्यू कर सकता है या उसके अंदर बहुत अच्छा कर सकता। मान लीजिए फादर एस्ट्रोलॉजर है तो वो आदमी भी Astrology कर सकता है, क्यों? फादर ने किया है, यहां पे कॉम्बिनेशन भी बन रहा है। ये हो गया सैटर्न सन का। अब मैं अगर कहूं सैटर्न मून, क्या बोलोगे आप? सैटर्न मून क्या बोलोगे? कैसे करोगे प्रिडिक्शन? मदर, मदर एक वर्किंग विमेन हो सकती हैं। Saturn is profession, moon is mother. Mother बहुत डिसिप्लिन्ड भी हो सकती हैं, मदर ने हो सकता है बहुत फेस भी किया हो लाइफ में। और अगर हम सिर्फ अपने प्रोफेशन की बात करते हैं तो हम चंद्रमा से जुड़ी हुई चीजों का प्रोफेशन कर सकते हैं, यानी कि जो पानी से जुड़े हुए काम है, पानी से जुड़ा हुआ काम क्या है? जो लिक्विड के काम करते हैं, जो दूध दही का काम करते हैं, जो नेवी वगैरह में रहते हैं। हालांकि वहां पर मंगल वगैरह उनकी भी इन्वॉल्वमेंट आती है, बट अभी हम सिर्फ चंद्रमा पर फोकस कर रहे हैं। ये आदमी खाने का काम भी कर सकता है, फूड बिजनेस भी कर सकता है। चंद्रमा इज फूड, चंद्रमा इज लिक्विड। आप सब लोग अपने सैटर्न के साथ में जो जो, जो प्लेनेट आप लोगों के मैच है ना, उसको मैच करके देखिएगा, ये थ्योरी काम करती हुई मिलेगी आपको चार्ट में। सैटर्न के साथ में कंबाइंड है कौन? मार्स। सैटर्न के साथ में कौन कंबाइंड है? मार्स।
Mars is mechanical work, Mars is machinery work, Mars is skillful work, Mars is related to machinery, Mars is related to mechanical work, Mars is having relation with fights, arguments and conflicts. मतलब जिस व्यक्ति का सैटर्न और मार्स कंबाइंड होगा, ये लोग अपने वर्क एरिया पर बहुत फाइट्स, बहुत दिक्कतें, बहुत कॉन्फ्लिक्ट्स झेलेंगे। और जो बिजनेसमैन आप देखो जिसका सैटर्न मार्स एक जैसा होगा, एक साथ होगा, वो अपने जैसे ही काम पर जाएगा वो 24 घंटे तिलमिलाया रहेगा, 24 घंटे। उसको छेड़ने का मतलब है अपनी शामत बुलाना, वो गुस्से में ही रहेगा, लड़ाइयां होंगी। मार्स किसको रिप्रेजेंट करता है? शत्रुओं को भी करता है। इसलिए जब सैटर्न और मार्स का कॉम्बिनेशन आपके चार्ट में होगा, you will face enmity also, आप शत्रुता फेस करेंगे अपने प्रोफेशन। अब ये चीज को पॉजिटिवली यूटिलाइज कैसे करना है? मान लीजिए कोई व्यक्ति है जिसका सैटर्न और मार्स कंबाइंड है और वो कॉन्फ्लिक्ट में है और बहुत लड़ाइयां झेल रहा है, बहुत गुस्से में है अपने प्रोफेशन में, तो वो क्या करे? वो मशीन्स के साथ जुड़ जाए, वो मार्स से जुड़े हुए प्रोफेशन में चला जाए, और कुछ भी नहीं कर सकता तो क्या करे? जमीन पर अपना बिस्तर डाले और जमीन पर सोना शुरू कर दे, जिम करना शुरू कर दे। समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? सेंस बन रहा है या बस ऐसे ही बस मैंने बोल दिया कि यहां जमीन पर बिस्तर डाल दे या एक्सरसाइज कर ले, तो इसका मतलब क्या हो रहा है? क्या कर रहे हैं हम? हम मंगल की ऊर्जा को जो उसको प्रोफेशन में डिस्टर्ब कर रही है उसको पॉजिटिव यूटिलाइजेशन में लेकर आ रहे हैं। हाउ? मतलब आप पूछ रहे हैं कि जमीन पर कैसे सोए, मतलब अरे भैया, मार्स को भूमिपुत्र कहते हैं ना, मार्स इज भूमिपुत्र, तो आप भूमि को यूज कीजिए। मार्स एक्सरसाइज है, मार्स आपकी बॉडीली स्ट्रेंथ है। चलिए आपको एक बड़ा सिंपल सा फंडा बताता हूं आज लाइफ का। आपका जो प्लेनेट सैटर्न के साथ कंबाइंड है, आपका जो प्लेनेट सैटर्न के साथ कंबाइंड है, आप उस प्लेनेट की एक्टिविटी को करना शुरू कर दीजिए पॉजिटिव वे में, आपका प्रोफेशन बढ़ता चला जाएगा। मैं जो लाइन बोल रहा हूं उस लाइन को बहुत ध्यान से सुनना, रेमेडी है ये बहुत बड़ी। आपके शनि के साथ में जो प्लैनेट भी कंबाइंड है, आपके शनि के साथ में जो प्लैनेट कंबाइंड है, आप उसकी एक्टिविटी करना शुरू कर दीजिए, आपका प्रोफेशन बढ़ता चला जाएगा। अरे कोई भी हाउस, कोई भी नक्षत्र, कोई भी लग्न, ऐसा वैसा, इधर उधर, ऊपर नीचे, जहां मर्जी, जहां मर्जी हो, उसकी एक्टिविटी शुरू कर दीजिए, आपका प्रोफेशन महीने भर के अंदर उठ जाएगा। ये मेरी थ्योरी है और इसकी खूबसूरती क्या है कि ये काम करती है, सिर्फ थ्योरी नहीं है। एक होता है ना बस बस थ्योरी है जी, बन गई जी, बुक में लिखी है। मैं तो बोलता हूं बुक में लिखी है, आप करो और करने के बाद रिजल्ट बता दो, नहीं आए क्या। किसी का सैटर्न मार्स है ना, किसी का सैटर्न मार्स है, साथ में लिंक्ड है, बहुत दिक्कतें झेल रहा है प्रोफेशन में, उसको टेंशन्स होती है प्रोफेशन में। आप आज उसका होरोस्कोप देखकर उसको बोल देना आज के बाद तू जमीन पर सोएगा, एक महीने बाद उसको फोन करके पूछिएगा तेरा प्रोफेशन कैसा चल रहा है। अरे यार गुस्सा आना बंद हो गया है, लड़ाई झगड़े बंद हो गए हैं, हुआ क्या है ये? ये ऐसा तो नहीं मैं कहीं साउथ ईस्ट में सो रहा हूं या वेस्ट में सो रहा हूं, मैं ईस्ट में सो रहा हूं, मैं इस जोन में सो रहा हूं, फलाने जोन में सो रहा हूं। अरे भाई किसी भी जोन में सो जाओ, आपको भूमि पर सोना है। हम प्लैनेट को यूटिलाइज कर रहे हैं, इसलिए जो ज्योतिष मैं बोलता हूं वो ज्योतिष रेमेडियल नहीं, वो यूटिलाइजेशन का ज्योतिष है कि आप यूटिलाइजेशन कैसे करोगे चीजों की। राहु है, राहु को कैसे यूटिलाइज करोगे? सैटर्न राहु आ गया, शनि के साथ राहु आ गया, कैसे यूटिलाइज करोगे? टेल मी, तरीका क्या है? राहु है, राहु है शैडो, राहु है शैडो। शैडो समझते हैं ना, परछाई। राहु का अस्तित्व तो नहीं है ना, राहु की फिजिकल फॉर्म नहीं है। राहु क्या है? छाया, छाया के रूप में मौजूद है। छाया को आप कहां देखते हैं? आप अभी मुझे देख रहे हैं या मेरी छाया को देख रहे हैं, ये बताइए। एट प्रेजेंट आप मुझे देख रहे हैं या मेरी शैडो को देख रहे हैं? ऑफ कोर्स मेरी शैडो को देख रहे हैं, मुझे नहीं देख रहे हैं। ये क्या है? सैटर्न राहु है। अरे डर मत जाना कि मैं कोई और बैठा हूं यहां पर, इंसान ही हूं भाई। कोई कोई भूत प्रेत कोई आत्मा नहीं हूं। हालांकि मैं हालांकि वो चीजों पर भी काम किया है, वो चीजों का भी अनुभव है, लेकिन अभी के लिए जो आपको बता रहा हूं, इसलिए जिन लोगों का सैटर्न राहु के साथ कंबाइंड होता है, उन लोगों को यदि अपने प्रोफेशन के अंदर अपने प्रोफेशन के अंदर आगे बढ़ना है तो उनको किस चीज का सहारा लेना पड़ेगा? शैडो का सहारा लेना पड़ेगा। शैडो का सहारा कैसे लोगे? इंटरनेट पर आओगे, टीवी पर आओगे, सिनेमा पर आओगे। राहु क्या है? राहु इल्यूजन है। मेरी बात को समझना क्या है, राहु इल्यूजन है। राहु जुपिटर क्या है? जुपिटर एक्सपेंशन है, जुपिटर एक्सपेंशन है। राहु जो है वो जुपिटर का भी टेन टाइम्स एक्सपेंशन है।
जुपिटर एक्सपेंशन है, लेकिन जो राहु है वो जुपिटर का भी टेन टाइम्स एक्सपेंशन है। मतलब कि राहु के पास वो क्वालिटी है जो इतनी सी चीज को, यानी कि चीज इतनी सी है, मतलब वन परसेंट है, वो वन परसेंट चीज को थाउजेंड परसेंट कर देना वो राहु का काम। राहु किस चीज का कारक है? फॉरेन कंट्री का कारक है। किसका कारक है? फॉरेन कंट्री का कारक है। अब बड़ी मजेदार सी बात बताता हूं आपको सैटर्न राहु को लेकर। अगर आपके पास कुंडली में सैटर्न राहु का कॉम्बिनेशन है, आप अपने बर्थ प्लेस पर सक्सेसफुल नहीं होगे। आपको किसी दूसरे कल्चर में जाना पड़ेगा, किसी विदेश में जाना पड़ेगा, कहीं दूर जाना पड़ेगा, देन यू विल सक्सीड. समझना मेरी बात को। अब आप कहोगे, अब आप कहोगे कि सर आज की डेट में बहुत सी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिनके चलते हम लोग अपना घर नहीं छोड़ सकते। किसी के फादर है, किसी की मदर प्रॉब्लम में है, किसी की और एक्सवाईजी प्रॉब्लम है, तो वो कैसे सक्सेसफुल हो सैटर्न और राहु के कॉम्बिनेशन में? बड़ा सिंपल है, आप घर बैठकर डील करिए, लेकिन डील किन लोगों से करेंगे आप? किन लोगों से डील करेंगे? फॉरेन क्लाइंट से डील करेंगे। आप फॉरेन क्लाइंट से डील करेंगे। आज के समय में मेरा नाम दिल्ली में किसी को नहीं पता होगा। दिल्ली में जाओगे कहोगे rahul kaushik कौन है, नहीं पता होगा। महाराष्ट्र में जाओगे पता चल जाएगा, तमिलनाडु जाओगे पता चल जाएगा, उड़ीसा में विभूति जी बैठे हैं तो उड़ीसा में भी पता है, बाहर भी पता है, लेकिन अपनी जगह पर नहीं पता। ये क्या, ये क्या प्रॉब्लम है? ये मेरे चार्ट का प्रॉब्लम है या मेरा प्रॉब्लम है या क्या है? ये किसी का प्रॉब्लम नहीं है, ये वो कंजंक्शन है जो कुंडली में काम कर रहा है, दैट्स इट.
आपकी कुंडली जैसे काम करेगी वैसे ही चलेगा सब कुछ। इसलिए सैटर्न राहु को क्या करना है? सैट राहु क्या है? राहु अनऑर्थोडॉक्सी है, राहु इज अनऑर्थोडॉक्सी। इसलिए जब सैटर्न राहु का कंजंक्शन आपकी कुंडली के अंदर होगा तब आप अनऑर्थोडॉक्स करियर के अंदर, अनऑर्थोडॉक्स करियर के अंदर सक्सीड करोगे, आपको लाभ होगा। अरे भैया, पर्सनल क्वेश्चंस करने की बजाय आप लोग लॉजिक को समझोगे तो पूरी जिंदगी सफल हो जाएगी आप लोगों की। पर्सनल क्वेश्चंस मत करो, मत करो मेरे भाई। मैंने आज तक कभी क्वेश्चंस नहीं करे हैं, हालांकि मैं मैं तो एक ही गुरु बनाया अपने जीवन में और उनसे भी कभी क्वेश्चन नहीं पूछा, बस जो आता रहा वो ग्रहण करता रहा और लिटरली उसके बाद में अपनी स्टडी करी। क्वेश्चंस क्वेश्चंस पूछिए, मना नहीं कर रहा हूं, प्रॉब्लम आती है मैं ही दूर करूंगा और कोई नहीं करेगा, लेकिन आप लॉजिक को पकड़िए ना। मैं आपको लॉजिक दे रहा हूं, सैटर्न राहु को समझ लीजिए। जब सैटर्न राहु समझ में आ गया तो सैटर्न राहु चाहे साला पहले घर में बैठा हो, दूसरे घर में बैठा हो, तीसरे में बैठा हो, बैठे रहने दो उसको जिस भी घर में बैठा है, हमें उससे क्या, हमें तो अपना प्रोफेशन स्ट्रॉन्ग करना है। कैसे करेंगे? राहु की एक्टिविटीज के द्वारा करेंगे। राहु को ठीक करेंगे, प्रोफेशन ठीक हो जाएगा। किसी ने मुझसे कहा कि मेरा सैटर्न मून का कॉम्बिनेशन है, इसको कैसे ठीक करूंगा? खाने का काम कर लो ना, ठीक हो जाएगा। कोई बात नहीं, सॉरी सॉरी कहने का जरूरत ही नहीं है आपको, आपने कोई ऐसा गुनाह नहीं किया है। मेरा सिर्फ कहने का अर्थ यह है कि आप सिर्फ कंजंक्शन पर ध्यान दीजिए। मून जो है, मून क्या है? मदर है। मून क्या है? मदर है। मदर, मदर की एडवाइस आपके लिए हमेशा बेनिफिशियल रहेगी प्रोफेशन में। Moon is mother, Saturn is profession, हमेशा बेनिफिशियल रहेगी। ये व्यक्ति अपनी मदर की ब्लेसिंग से आगे बढ़ेगा, किसमें? प्रोफेशन में। अब इस बात को, इस बात को थोड़ा सा टेक्निकली सोच के देखिए कि जो आदमी सैटर्न मून का कॉम्बिनेशन लिए बैठा है, थोड़ा सा सोचना है यहां पर, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगानी, जो आदमी सैटर्न मून का कॉम्बिनेशन लेकर बैठा है और प्रोफेशनली बिल्कुल कुछ नहीं कर पा रहा, बहुत दिक्कतें उसको आ रही है। क्यों आ रही है? मदर के साथ में रिलेशन खराब कर लिए, प्रोफेशन फिट नहीं होगा। बिगाड़ लो जितना बिगाड़ना है मदर से। सैटर्न मार्स का कॉम्बिनेशन है, उधर भाई से बिगाड़ोगे, सैटर्न मार्स का कॉम्बिनेशन है, उधर भाई से बिगाड़ोगे, इधर क्या होगा, इधर प्रोफेशन की बैंड बज जाएगी। सैटर्न सन का कॉम्बिनेशन है, सैटर्न सन का कॉम्बिनेशन है, किससे बनानी है? फादर से। फादर की ब्लेसिंग्स लेनी है। जितना फादर ब्लेसिंग देंगे उतना प्रोफेशन अपलिफ्ट होता चला जाएगा। सैटर्न केतु, अभी आप में से कुछ लोगों ने एक वीडियो भी देखा होगा सैटर्न केतु यूट्यूब पर, आप में से बहुत से लोगों ने देखा होगा। मैं आपको क्रक्स बताता हूं सैटर्न केतु का। Who is Ketu? Who is Ketu? Who is Ketu as a person? वो नाना नाना नानी तो चलो एक रिलेशन वाली बात हो गई, उससे ऊपर चल रहे हैं अब। अभी नाना नानी को छोड़ दीजिए, अभी अपर लेवल की बात हो रही है। अभी थोड़ा तंत्र से जुड़ी हुई बातें करते हैं जिसमें तंत्र का उपयोग होता है। केतु एज अ पर्सन कौन है? केतु एज अ पर्सन एक योगी है। केतु एज अ पर्सन एक योगी है, गुरु नहीं, गुरु नहीं, गुरु नहीं बोलने का, गुरु जुपिटर है, गुरु जुपिटर है, केतु योगी है। योगी का और गुरु का कोई लिंक नहीं है। योगी मींस कौन? योगी मींस फकीर, योगी मींस फकीर। फकीर कौन? फकीर वो जो कैलकुलेट ही नहीं करता किसी चीज को, अगर देना है तो देगा, अगर देना है तो देगा, उसको मतलब नहीं है कितना जा रहा है कितना कुछ है, देना है मतलब देना है, दैट्स इट। और केतु को लेकर दूसरी चीज मैंने क्या बोली? इंटेंशन। इंटेंशन मतलब भाव। आप जितने भी लोग यहां सैटर्न केतु के कॉम्बिनेशन के साथ काम कर रहे हैं, जितने भी लोग हैं, बहुत अच्छी बात है, उनको बहुत अच्छा सूत्र बताऊंगा मैं। मैं खुद सैटर्न केतु लिए बैठा हूं। आपके जीवन में प्रोफेशनली राइज करने का सिर्फ एक सूत्र है। सैटर्न केतु के जीवन में राइज करने का एक ही सूत्र है, बी लाइक अ योगी। अब योगी का मतलब ये नहीं है भगवा कपड़े पहन लिए, वो अलख निरंजन बोल रहे हैं या वो सब कह रहे हैं। आपका जो भाव है, आपकी जो इंटेंशन है, वो इंटेंशन ये होनी चाहिए कि आपसे जिस व्यक्ति ने जो मांग लिया, जो उसके मुंह से निकल गया, वो आपको पूरा करना है। That's it. क्यों ऐसा बोल रहा हूं? बहुत से ऐसे एस्ट्रोलॉजर हैं जिनको मैंने सिखाया, जो सैटर्न केतु का कॉम्बिनेशन लेकर बैठे थे। उन्होंने हमेशा रेमेडी मांगी, सर हमारा भी तो ये योग है, हमें क्यों नहीं मिलते, हमारा प्रोफेशन क्यों नहीं बढ़ता, हमारा ये क्यों नहीं बढ़ता। फिर उनसे एक चीज पूछी कि आज तक कितना ज्ञान इकट्ठा किया है? सर बहुत ले लिया, बहुत ले लिया, ये कोर्स कर लिया, वो कोर्स कर लिया, ऐसा कर लिया, वैसा कर लिया, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जब किसी ने तुमसे कुछ डिस्कस करना चाहा तो तुमने उसको डिस्कशन में कुछ बताया, सर ऐसे कैसे बता दे, इतनी मेहनत की है, इतना हार्डवर्क किया है, ऐसे कैसे दे देंगे अपना नॉलेज? ये तो मेरे अंदर भी आना चाहिए भैया, बहुत मेहनत की है, दिन रात मेहनत की है, बीस-बीस घंटे पढ़ाई की है, इक्कीस-इक्कीस घंटे, तो मैं क्यों आप लोगों को साथ में ये सब चीजें शेयर करूं? मेरा क्या बन रहा है? मैं आपको एस्ट्रो वास्तु पढ़ा रहा हूं, आपको लॉजिक दूं, आप अपना काम करिए, मैं अपना काम करता हूं, छुट्टी। लेकिन मैं ये सब चीजें क्यों बता रहा हूं? क्योंकि मेरे को लगता है कि मेरे को देना चाहिए। Ketu is intention, Ketu is भाव, मतलब आपकी इंटेंशन ही आपके कर्म को आगे लेकर जाएगी। और इंटेंशन का अर्थ यह नहीं है मैं कितना भी पढ़ा लूं, कितना भी ज्ञान दे लूं, उसके बावजूद भी मेरे को क्रिटिसिज्म भी मिलेगा, मेरे को एप्रिसिएशन भी मिलेगा। ऑब्वियस सी बात है, कुछ लोग मेरे को एप्रिशिएट करेंगे कि मैंने बहुत अच्छा दिया, कुछ लोग क्रिटिसाइज भी करेंगे कि मैंने कुछ अच्छा नहीं कराया या नहीं किया, वो एक पार्ट ऑफ लाइफ है।
लेकिन उस क्रिटिसिज्म से मेरे भाव के अंदर किसी प्रकार का कोई चेंज नहीं आना चाहिए, मेरा भाव वही रहेगा, मुझे देना है, मुझे बताना है। आप जो मर्जी करिए, आप कमाइए, आप 10 लाख लीजिए किसी से, आप 20 लाख लीजिए, 30 लाख लीजिए, लेना मैटर नहीं करता। उसके बाद आपकी इंटेंशन मैटर करती है कि आप क्या सोचकर सामने वाले को दे रहे हैं। That is Saturn and Ketu. That is why जितने भी लोग सैटर्न केतु का कॉम्बिनेशन लिए बैठे हैं वो बहुत अच्छा सक्सीड करते हैं ज्योतिष में, वो बहुत एक्सीलेंट एस्ट्रोलॉजर बनते हैं। कंडीशन एक है, कंडीशन एक है, उनका भाव कैसा है, उनकी इंटेंशन कैसी है। जिस भी, आज आपको एक बात बताता हूं, किसी आदमी को पहचानने की, ये आदमी को पहचानने के सूत्र दे रहा हूं आपको। जो भी सैटर्न केतु वाला व्यक्ति, आपको अपने जीवन में जो भी सैटर्न केतु वाला व्यक्ति राइज करता दिखे कि भाई वो राइज कर रहा है, वो समझ लीजिएगा वो सिर्फ और सिर्फ अपने भाव के कारण राइज कर रहा है, क्योंकि उसके अंदर का जो भाव है वो लेने का है ही नहीं, वो सिर्फ देना जानता है, वो देगा आपको। सैटर्न केतु वाला व्यक्ति अगर उसका सैटर्न केतु सही काम कर रहा है तो उससे आप जो मर्जी ले सकते हैं, वो बैठा देने के लिए। और यही व्यक्ति अगर अपने प्रोफेशन के अंदर डिस्टर्ब्ड है, नहीं उसका सेट है प्रोफेशन, तो यही उसके डिस्टरबेंस का कारक कारण है। इसलिए एक शब्द कहा है किसी ने कि दुनिया की सबसे बड़ी रेमेडी क्या है? Let go. बोलते हैं ना कि किसी भी प्रॉब्लम का सबसे बड़ा सॉल्यूशन क्या है? Let go. लेकिन ये सबसे आवश्यक किस व्यक्ति के लिए है? ये ये जो रेमेडी मैं दे रहा हूं ये सबसे आवश्यक किसके लिए है? Let go. Saturn and Ketu combination. जाने दो, किसी ने बुरा बोला जाने दो, अच्छा बोला जाने दो, किसी भी चीज को मत लगाओ, हर चीज पार्ट है लाइफ का। अब अब आप सोच रहे होंगे कि सिर्फ सैटर्न केतु के अंदर यही आता है ज्योतिष। केतु क्या है? केतु जड़ है। केतु क्या है? जड़ है, रूट्स हैं।
हम पुरानी जो मेडिसिन थी उसको क्या बोलते थे? जड़ी बूटी। क्या बोलते थे? जड़ी बूटी मींस आयुर्वेदा, मेडिकल साइंस किससे लिंक्ड है? केतु से लिंक्ड है। केतु कौन सा पार्ट है? बॉडी के नीचे का पार्ट है। राहु अपर पार्ट है, केतु नीचे का पार्ट है। और केतु का काम क्या है? चीजों को ब्रेक करना। चीजों को ब्रेक करना मतलब कट कर देना। जो सैटर्न केतु का कॉम्बिनेशन यहां पर जो फीमेल्स लिए बैठी हैं वो बुटीक बहुत अच्छा चला सकती है। आज तो मजे आ गए, आज तो ये पता चल गया अपने को करना क्या है, बस अब अपने को कोई नहीं रोक सकता। अब आप लोग मेरे से क्वेश्चन करेंगे कि सर ना तो हमारा बुटीक है, ना हम एस्ट्रोलॉजी में हैं, ना हम मेडिकल साइंस में हैं, हमें ये कॉम्बिनेशन प्रॉब्लम कर रहा है, इसमें हम क्या यूटिलाइजेशन करें? सैटर्न मार्स में आपने जमीन पे सुला दिया, इसमें कहीं आप गड्ढा खोद के ये ना बोल दो कि इसी के अंदर समा जाओ, ऐसा नहीं बोलूंगा कि उसमें समा जाओ, लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि गड्ढे को खोद खोद के गार्डनिंग करो। केतु क्या है? केतु रूट्स है। रूट्स कहां होती हैं? सरफेस से नीचे होती है, इसलिए गड्ढा खोदो, गार्डनिंग करो। अब आप कहोगे सर सैटर्न वीनस में क्या करें? केतु में तो ये कर दिया, सैटर्न वीनस में सारा जो काम धंधा कर रहे हैं सब वाइफ के नाम ही ट्रांसफर कर दें क्या? कई लोग आपसे पूछते हैं कि क्या वाइफ के नाम पे बिजनेस कर सकते हैं? जिन लोगों का सैटर्न वीनस का कॉम्बिनेशन है कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं तो वाइफ खुद में एक वर्किंग लेडी हो सकती है।
और बेटर यूटिलाइजेशन करना है तो कपड़े का काम कर लीजिए, लेकिन कौन सा कपड़ा? ये नहीं, ये वाला नहीं, रेडीमेड। ये वाला कब? केतु। ये कब? शुक्र। सुखविंदर जी आप पूछ रहे हैं कि गमले में खोद, गमले में खुदाई क्या सेम है? If someone living in flats, absolutely yes, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। हाँ जी, ब्यूटी पार्लर भी, बिल्कुल ब्यूटी पार्लर भी। आज विश्व मोहन जी बहुत खुश हैं, लग रहा है कोई कॉम्बिनेशन हाथ लग गया आज। देखिए क्या होता है कि आपका जो सैटर्न है ना, वो कर्म है। उस प्लैनेट के साथ में जो कोई भी प्लैनेट लिंक होगा ना, वो बहुत स्ट्रांग अपनी एनर्जी, बहुत स्ट्रांग अपना इन्फ्लुएंस जो है आपके काम पे डालेगा। अब वो इन्फ्लुएंस पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। अब आप लोग चैरिटी की बात करते हैं, हम लोग हमेशा कहते हैं कि आदमी को चैरिटी करनी चाहिए, लेकिन आपको क्या पता कि चैरिटी आपकी किस चीज को ठीक कर रही है लाइफ में। आपकी वेल्थ क्या है? वीनस। चैरिटी क्या है? मून और केतु। चैरिटी को मून और केतु से जोड़ते हैं। अब मान लीजिए किसी का वीनस और मून एक साथ हो तो उस आदमी के खर्चे बहुत होते हैं। When you have Venus and moon combination in your chart, आपके खर्चे बहुत होंगे, इतने खर्चे होंगे कई बार तो जुड़ी जुड़ाई वेल्थ भी खत्म हो जाती है आदमी, इतना खर्चा होता है। आदमी पूछेगा इसका क्या करें जी? मैं बोलूंगा चैरिटी कीजिए। वो बोलेगा चैरिटी से तो मेरी वेल्थ पूरी नहीं बचेगी, और क्या करूं? मून मदर है, वीनस वेल्थ है, मदर के नाम पे बैंक अकाउंट खोल लीजिए, वहां पे अपनी वेल्थ जो है ट्रांसफर कर दीजिए, आपका वेल्थ बढ़ जाएगा। हंड्रेड परसेंट काम करेगी ये चीज, हंड्रेड परसेंट काम करेगी ये चीज। इसको बोलते हैं हम ज्योतिष में यूटिलाइजेशन। एक्चुअल जो यूटिलाइजेशन है ज्योतिष में वो ये है।
और मेरी कोशिश है कि अगले एक डेढ़ साल में एक शास्त्र ऐसा बना दिया जाए जो लोगों के पास हर चीज को यूटिलाइजेशन करने का पैरामीटर हो, कि अगर बुरे से बुरा योग भी मेरी कुंडली में है तो इसको मैं कैसे यूटिलाइज करूंगा। तो शुक्र जो है, शुक्र कपड़े का है, ब्यूटी का है, साज सज्जा, लग्जरी, इससे जुड़ा काम कर सकता है। अगर जुपिटर है तो, अगर सैटर्न जुपिटर है तो, तो मेरी तरह काम कर सकता है, पढ़ा सकता है, कंसल्टेंसी कर सकता है, गाइडेंस कर सकता है, कर्म कांडी बन सकता है। कर्म कांडी, Pratibha ji, Saturn plus Jupiter, gold नहीं, गोल्ड नहीं। जो आप बोलना चाह रही हैं वो सैटर्न वीनस है, वो सैटर्न जुपिटर नहीं है। ऑर्नामेंट्स, ऑर्नामेंट्स चाहे चांदी के हों चाहे गोल्ड के हों, वो शुक्र बन जाते हैं। जो बुलियंस है, बुलियंस मतलब कि जैसे आपका जो बिस्किट्स होते हैं या सॉलिड गोल्ड होता है या सॉलिड सिल्वर होता है, उसको आप एज अ प्लैनेट ले सकते हो। लाइक जो सॉलिड गोल्ड है, जो सॉलिड गोल्ड है वो आपका जुपिटर है, लेकिन ऑर्नामेंट्स की फॉर्म में जो गोल्ड है वो शुक्र है। इसलिए जिन लोगों का वीनस और मार्स का कॉम्बिनेशन होता है, वो लोग जब ऑर्नामेंट्स खरीदते हैं तो वो एक टाइम पर उनको ऑर्नामेंट्स बेचने पड़ जाते हैं या गिरवी रखने पड़ जाते हैं, because Mars is the कारका of loan, Mars is the कारका ऑफ डेट्स, यानी कि डेट के समय उसको लोन लेना पड़ जाएगा। अब आप कहेंगे कि जी मेरा तो बड़ा मन करता है कि ऑर्नामेंट्स लें, कुछ ऐसा बता दीजिए कि डेट्स ना हो, क्योंकि हम तो ऑर्नामेंट्स खरीदते रहते हैं और ये बात भी सच है कि हमें अपने ऑर्नामेंट्स रखने भी पड़ जाते हैं लोन्स के कारण, लोन्स ले लेते हैं। मार्स क्या है? जितने भी नाइन प्लैनेट्स हैं इनमें सबसे स्ट्रॉन्ग प्लैनेट कौन सा है, जिसमें स्ट्रेंथ है, जिसमें ताकत है? मार्स। इसलिए आप वीनस और मार्स के केस में कौन से ऑर्नामेंट लेंगे? Solid, solid gold, solid silver.
ये कारक को समझाने का बता रहा हूं मैं आपको, कारक को कैसे समझना होता है। ये डांस है कारक का, जो कारक कुंडली में नृत्य करते हैं ना, ये वो है। और ये हाउस लॉर्ड से भी ज्यादा काम करता है। ये सैटर्न वीनस हो गया, सैटर्न केतु हो गया, सैटर्न राहु हो गया, सैटर्न सन हो गया, मून हो गया, और गोल्ड पहने रिस्ट में वहां से जुपिटर लिया था मैंने। ओके, आपने जुपिटर लिया था वहां पर, वहां पर इसलिए कहा था क्योंकि ये जो रिस्ट है ये तीन नंबर है। इस तीन नंबर में किसी भी तरीके से जुपिटर की एनर्जी आनी चाहिए। तो गोल्ड किसी भी रूप में होगा वो अपनी एनर्जी एज अ सब्सटेंस देगा, लेकिन एज अ कारक जब हम उसको स्टडी करेंगे astrology में, तो चाहे वो कड़ा है चाहे वो हार है, वो वीनस कंसिडर कर लिया जाएगा। ठीक है, तो सैटर्न के साथ जितना कॉम्बिनेशन था सारा हो गया है, कोई प्लैनेट रह गया है सैटर्न के साथ? मरकरी, मरकरी जितने भी आप लोग सैटर्न मरकरी लेकर बैठे हैं उनके लिए बिजनेस को बढ़ाने का एक ही तरीका है, लोगों से मिलो, दैट्स इट। लोगों से मिलोगे बिजनेस बढ़ जाएगा। अब आप कहोगे जी ये क्या बात हुई? Mercury is networking, Mercury is communication, Mercury is trading, Mercury is commission. आदमी कमीशन से कमाएगा, आदमी ट्रेडिंग से कमाएगा। सैटर्न मरकरी देख लीजिए चार्ट में, सैटर्न एंड मरकरी वाला अगर जॉब में है तो, तो ऐसी जॉब को चूज करे जिसमें डॉक्यूमेंटेशन हो, ऐसी जॉब को चूज करे जिसमें मार्केटिंग हो, ऐसी जॉब को चूज करे जिसमें लोगों के साथ में इंटरेक्ट करना हो। आप इन कॉम्बिनेशंस को अपनी जॉब पे भी तो अप्लाई कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते? करिए आप।
Last but not the least, आपके प्रोफेशन में, अपने प्रोफेशन के अंदर जब भी आप सैटर्न को स्टडी कर रहे हैं तो सैटर्न के साथ में जो प्लैनेट्स हैं उनके साथ में अपने रिलेशन कभी खराब मत कीजिएगा। जैसे ही आपने उस रिलेशन को खराब किया, आपने अपने सैटर्न को नेगेटिवली ट्रिगर कर दिया। क्या होगा? बैठ जाएगा आपका profession. Karma is everywhere. Astro vastu करो वो भी कर्मा है, पराशरी करो वो भी कर्मा है, केपी करो वो भी कर्मा है, आरकेपी करो वो भी कर्मा है, और मेरा बताया हुआ कोई और टेक्निक करो वो भी कर्मा है। कर्मा इज एवरीवेयर। लेकिन उस कर्म को पहचानने का तरीका आपको होना चाहिए। मतलब कि यदि आपने ये प्लैनेट को नेगेटिवली ट्रिगर किया तो आपकी लाइफ में कौन सी चीज नेगेटिव हो जाएगी, ये आपको पता होना चाहिए। आपको पहले पता होना चाहिए ये चीज। जरूरी नहीं है कि पिता के साथ रिलेशन अगर खराब किए तो आपका कर्म ही खराब होगा, नहीं, जरूरी नहीं है। ये कब ज्यादा मैटर करेगा? जब सैटर्न के साथ में कौन कंबाइंड होगा? सन। मदर को भला बुरा कहोगे जरूरी नहीं है कि आपको फाइनेंशियल लॉसेज ही होंगे। फाइनेंशियल लॉसेज आपको कब होंगे? जब वीनस के साथ में कौन कंबाइंड होगा? Moon. You need to know, आपको पता होना चाहिए। मदर जीवित ना हो तो ऑफिस में फोटो रख सकते हैं। अरे भैया ऑफिस में क्यों, अपने साथ रख सकते हैं हमेशा। जरूरी है कि बीवी की फोटो देखकर ही शांति मिलेगी? शुक्र तो वैसे भी विद्रोह का कारक है, बीवी की फोटो रखोगे तो लड़ाई करोगे हमेशा। इसलिए मन की शांति तो चंद्रमा से ही आती है। मदर की फोटो रखो, मन भी शांत रहेगा। समझ गए? <laughs> विभूति जी सोच रहे हैं मैंने तो कुछ प्लान बनाया था तो प्लान ही चौपट हो गया, चेंज करना पड़ेगा। एक्चुअली कंजंक्शन, कंजंक्शन जो है वो ज्योतिष का बहुत बड़ा सीक्रेट है। लोगों ने समझा नहीं, आधों ने पढ़ा नहीं, और जो थोड़े बहुत ने पढ़ा उन्होंने बताया नहीं। ठीक, इसको स्टडी करना है, इसको इम्प्लीमेंट करना है, और इम्प्लीमेंट करके ये देखना है ये कितना काम करता है। अब हम इसी कंजंक्शन को और मोड़ देते हैं, ट्विस्ट कर देते हैं। आज हम सिर्फ कंजंक्शन की बात करने बैठे हैं और कुछ नहीं करने बैठे। वो 60 डिग्री, 30 डिग्री, 90 डिग्री वो तो होते रहेंगे, ठीक, मैं बता दूंगा, एक घंटे का काम है, एक घंटे के अंदर आप सीख जाएंगे। लेकिन ये जो कंजंक्शन है ना, ये जो आपके साथ खेल खेलेगा, इसके अंदर आप इसके चक्रव्यूह में फंस जाओगे। क्यों फंस जाओगे कि ना तो उसको 60 मूव कर सकते, ना उसको 30 पे ला सकते, ना उसको 90 पे ला सकते। लाओगे कहां? वो तो उसी राशि के अंदर है, उस राशि में कैसे खेलोगे? अब बॉडी का पार्ट ऐसे तो चूज करोगे नहीं, अच्छा 1 डिग्री यहां आ रहा है, 2 डिग्री यहां आ रहा है, 3 डिग्री यहां आ रहा है, या तो ईश्वर ने ऐसी कोई डिग्री वाइज कोई व्यवस्था बनाई होती बॉडी में कि 15 डिग्री पे यहां मार्क मार दो, 30 डिग्री पे यहां मार दो, तो ऐसा कुछ बनाया नहीं। ठीक, तो अपने को क्या करना पड़ेगा, अपने को कंजंक्शन को सबसे पहले अंडरस्टैंड करना है कि वो काम कैसे कर रहा है। अब मान लीजिए किसी के 10th लॉर्ड के साथ में, किसी के 10th लॉर्ड के साथ में 8th और 12th लॉर्ड कंजंक्ट हो गया, किसी के 10th लॉर्ड के साथ में 8th और 12th लॉर्ड कंजंक्ट हो गया। अब आप कहोगे सर ये तो इसका तो करियर ही खत्म हो गया बेचारे का, क्योंकि पहले तो 8वां घर ही बहुत बहुत बुरी मार मारता है, और 8 के साथ साथ अब एक और घर आके साथ में जुड़ गया 12वां घर, ये तो बेचारा बचा ही नहीं, क्या करेंगे? एक प्रोफेशन है आज की डेट में जो बहुत बढ़िया काम करता है, वो प्रोफेशन क्या है? इन्वेस्टमेंट सॉल्यूशंस का।
और अभी मेरी खुद की दशा ऐसी चल रही है, तो मेरे पास जो कंसल्टेंसी आई इस टाइम पर वो बहुत से ऐसे लोगों की आई जिनका काम ही यही है कि सर हम कंसल्टेंसी प्रोवाइड करते हैं किस चीज की, हम लोगों को इन्वेस्टमेंट्स प्लान बताते हैं। Which is the house of investment? बारवा। क्लियर है? Which is the house of others money? दूसरे का पैसा कौन सा भाव है? आठवां। अब बताओ अगर इस व्यक्ति को आपने सक्सेसफुल बनाना है तो क्या करवाओगे? आपको दूसरे लोगों के पैसे को कैसे इन्वेस्ट करना है वो काम करना है। इसलिए आप देखोगे कि जो लोग ये काम कर रहे हैं, जो लोग ये काम कर रहे हैं, आपको बाय डिफॉल्ट उनकी कुंडली में टेंथ हाउस का कनेक्शन या टेंथ लॉर्ड का कनेक्शन आठवें और बारहवें के साथ मिल जाएगा। सिंपल सी बात है। मैं ये कार्य क्यों कर रहा हूं? बहुत सिंपल सा आंसर है, इसलिए कर रहा हूं, मेरे ग्रह करवा रहे हैं। तो मुझे क्या करना है? मुझे कुंडली ढूंढनी है। मेरा ज्योतिष करने का तरीका बड़ा अलग रहा है। मैंने बुकों से ज्योतिष नहीं किया, मैंने कुंडलियों से ज्योतिष किया। किसी ने कहा कि सर मुझे ये आदत है, मैं नेल बाइट करता हूं। मैंने सोचा हाँ यार ये भी एक, ये भी एक पॉइंट है। फिर किसी दूसरे की कुंडली आई, फिर मैंने उसको देखा, मैंने बोला अपनी कुंडली सामने रखो भाई, आपकी कुंडली में वो योग होना चाहिए। वो योग मिला, दो चीजें मैच करी। फिर तीसरे की किसी की कुंडली आई, उसके अंदर वो योग देखा, फिर याद आया, फिर पूछा अरे आप ऐसे करते हो क्या? हाँ हाँ बिल्कुल ऐसे ही करता हूं। मतलब क्या हुआ कि कुंडली दर कुंडली दर कुंडली ने कंफर्मेशन दे दी कि जब ये योग बनेगा तो आदमी कुछ ऐसी हरकत करेगा। मतलब कि जब आपका टेंथ लॉर्ड एट्थ और ट्वेल्थ के साथ कंबाइंड होगा और उसके बाद भी व्यक्ति आपसे यह कहेगा कि मैं तो बहुत बढ़िया कर रहा हूं अपने करियर में, मेरे को तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वो क्या कर रहा है, वो यही काम कर रहा है जो हम बोलेंगे उसको कि करिए। वो ऑलरेडी उसी काम में।
आठवां बारहवां, एट्थ एंड ट्वेल्थ, ये रिसर्च बहुत अच्छी कराता है। एट्थ हाउस क्या है? रिसर्च है। बारहवां घर क्या है? अननोन सीक्रेट्स। 90% लोग ये मानते हैं कि रिसर्च के अंदर सिर्फ आठवां घर है। 90 छोड़िए, मैं कहूंगा 95 ये मानते हैं कि आठवां घर सिर्फ रिसर्च कराता है, आठवें से बड़ी रिसर्च बारहवां करवाता है। आठवां क्या करता है? आठवां खुदाई करवाता है, डिग करवाता है। आदमी डेप्थ में जाने की कोशिश करता है, आदमी तह में जाने की कोशिश करता है। लेकिन जब, जब आप उन चीजों को पकड़ने की कोशिश करते हैं जो कहीं अवेलेबल नहीं है, जिनका कोई रूप नहीं है, जिनका कोई आकार नहीं है, और फिर भी आप उसको पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं, वो चीज आपको कहां से मिलेगी? बारहवें घर से। इसलिए बारहवें घर को क्या कहते हैं? Knowing the unknown. Knowing the unknown मतलब जो जिसको अभी तक जाना नहीं है उसको जानोगे किससे? बारहवें घर से। बारहवां घर जो है ना, वो व्यक्ति का हिडन टैलेंट होता है। हिडन टैलेंट, हिडन टैलेंट का मतलब हिंदी में कहें तो छुपी हुई प्रतिभा, छुपी हुई प्रतिभा, हिडन, हिडन है, टैलेंट है। इसलिए जब लग्ना लॉर्ड के साथ में ट्वेल्थ लॉर्ड कंजंक्ट होगा, इस व्यक्ति के अंदर कोई ना कोई छुपी हुई प्रतिभा होगी। हो सकता है ये गिटार बहुत अच्छी बजाना जानता हो, हो सकता है ये पेंटिंग बहुत अच्छी करना जानता हो, हो सकता है ये सिलाई कढ़ाई बहुत अच्छी जानता हो, और ये वो प्रतिभा होती है जो उसके अंदर इनबिल्ट होती, जिसको सिर्फ जागृत करना पड़े, ये उसके अंदर है। इसलिए आपको कंजंक्शंस के केस में दो चीजें नोट करनी है कि हाउस का अफेक्ट कैसे आ रहा है और वो चीज कार्य कैसे कर रही है। कल प्रतिभा जी ने एक बात कही थी एक चार्ट को लेकर के, सर एक व्यक्ति है रोहतक का है जिसका टेंथ लॉर्ड ट्वेल्थ के साथ में कंजंक्ट है। मेरे को पोजीशन कभी नहीं भूलता। आप दस साल बाद भी बोलोगे कौन सी कुंडली थी, किस आदमी की थी, कहां रहता था, क्या कंजंक्शन था, तो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि वो सब अलग से चल रहा होता है, कॉन्शियसली नहीं चल रहा होता। आपने कहा टेंथ लॉर्ड ट्वेल्थ के साथ में कंबाइंड है, बंदा ना फॉरेन में है ना कुछ है, फिर भी उसका करियर बहुत बढ़िया चल रहा है। ट्वेल्थ हाउस जो है ना, वो बहुत सारी चीजों को लेकर चल रहा है, चैरिटी को लेकर चल रहा है, मेडिटेशन को लेकर चल रहा है, नींद को लेकर चल रहा है, योग को लेकर चल रहा है। मान लीजिए टेंथ लॉर्ड के साथ में ट्वेल्थ लॉर्ड कंबाइंड है। जब आप ट्वेल्थ हाउस की पॉजिटिव एक्टिविटीज को कर रहे होगे किसी भी रूप में, कई चीजें ऐसी होती हैं जो हमारे लिए अननोन होती हैं। अननोन इन द सेंस कि जब तक हमें एहसास ना कराया जाए कि हम इस घर का कोई कार्य कर रहे हैं, तब तक हम बस किए जा रहे हैं, हमें पता नहीं है उसका अफेक्ट हो सकता है गुड भी आ रहा है, हो सकता है बैड भी आ रहा है। अब टेंथ लॉर्ड कंबाइंड हो गया ट्वेल्थ के साथ। अब मान लीजिए किसी आदमी ने अपना एक रूटीन बनाया हुआ है कि वो चैरिटी किए जा रहा है, किए जा रहा है, किए जा रहा है, उसको क्यों फर्क पड़ेगा टेंथ का ट्वेल्थ के साथ में कंजंक्ट होने का? कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी उसको, क्योंकि वो ट्वेल्थ हाउस की यूटिलाइजेशन को पॉजिटिवली कर रहा है। कई आदमियों की कुंडलियां आठ बारह से भरी पड़ी रहती हैं, eight twelve, eight twelve, eight twelve. पैसा पूछो तो जी पिछले महीने दस करोड़ कमाया, इस महीने बीस करोड़ कमाया, इस बार तो गिनती नहीं है। आप भी परेशान, अरे यार ये ज्योतिष काम कर रहा है, कुछ और काम कर रहा है, इसने कोई तंत्र वंत्र तो नहीं किया हुआ। ना कोई तंत्र है इस प्रकार का, ना कोई मिरेकल है, ना कुछ है। हर चीज काम कर रही है, हर चीज, हर चीज एक ऊर्जा के रूप में काम कर रही है, और हर व्यक्ति ने अपनी ऊर्जा को चैनलाइज किया हुआ है, नेगेटिवली या पॉजिटिवली। जब आदमी आबाद रहता है तब उसको पता नहीं चलता वो उस ऊर्जा को कैसे यूज कर रहा है, जब बर्बाद हो जाता है तब भी नहीं पता चलता उसको कि वो कैसे यूज किया। सिर्फ जो अवेयरनेस होती है वो अवेयरनेस उसको अवेयर कर देती है। वो अवेयरनेस आपको कौन देता है? Astrology दे देती है। Astrology बता देती है आपको कि भैया अवेयर हो जाओ।
मतलब अगर कोई व्यक्ति है जो पिछले 20-30 साल से कंटिन्यूअस दान किए जा रहा है और दान भी ऐसे कर रहा है कि उसके परछाई को भी नहीं मालूम कि वो दान कर रहा है, किसी को नहीं मालूम जगत में वो कैसे दान कर रहा है, क्यों कर रहा है, वो जितने मर्जी 8-12 लिए बैठा हो अपनी कुंडली में, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, नहीं आएगी। मैं लिख के दे रहा हूं ये चीज। आदमी कई दफा कॉन्ट्रडिक्ट करते हैं, हमने तो सर ऐसा किया, हमने वैसा किया, हमने तो बहुत अच्छा किया, हमने तो किसी का बुरा नहीं किया, ये नहीं किया, वो नहीं किया, दुनिया भर की स्टोरी बता देंगे। लेकिन जब खुद को या खुद की रियलिस्टिक पिक्चर को देखोगे कर्मों की दृष्टि से, तो एक सेकंड में समझ में आ जाएगा कि कहां कर्म गड़बड़ किया आपने, एक सेकंड में समझ में आ जाएगा। हाँ, एक्सेप्टेबिलिटी आपके अंदर होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए आपने क्या गलत किया है। मुझे पता रहता है मैं जब गलत करता हूं तो मुझे रिजल्ट भी इंस्टेंट मिलते हैं। वो कहते हैं ना इंस्टेंट कर्मा, इधर गलत किया उधर रिजल्ट आ गया। ये कब होगा? ये कब होगा? जब इधर किया और उधर रिजल्ट मिल गया। ये कब होता है? जब आखिरी जन्म हो तब होता है, क्योंकि ना इधर का रखा ना उधर का रखा, यहीं सब खत्म करके जाना है, आगे जाओगे ही नहीं। क्या स्टडी करोगे अगले 3 दिन? कंजंक्शन स्टडी करोगे बस। कंजंक्शन के इतने बड़े एक्सपर्ट बन जाओ कि कोई पूरा शास्त्र भी उठा के ला रहा है ना, तो उसके आगे कंजंक्शन की बात बोलना शुरू कर दो, वो अपने शास्त्र को साइड में रख के आपसे पूछना शुरू कर देगा, अरे ये क्या पढ़े हो यार, ये कहां से बोल रहे हो, ये कौन सी लैंग्वेज है? लैंग्वेज कुछ नहीं है, बहुत सिंपल है, कंजंक्शन है, कारक है, लॉर्डशिप है, दैट्स इट, और कुछ नहीं है। मतलब जो भी सामने आ रहा है उसके जो भी कंजंक्शन कुंडली में है वो उसके मुंह से बोलेंगे, और जैसे जैसे वो मुंह से बोलेंगे वैसे वैसे आप उसको टैली करोगे। देखना, जैसे जैसे वो बोलेगा वैसे वैसे उसको टैली करना। ये इतना कंजंक्शन का क्लास क्यों दे दिया मैंने आपको? पहले तो नहीं बताया किसी को कंजंक्शन का इतना, इसलिए क्योंकि आप लोग कौन सी थ्योरी कर रहे हैं? हिट थ्योरी कर रहे हैं। आप में से बहुत से लोगों को मजा तो आया होगा, लेकिन साइड बाय साइड वो जो हमारा कॉन्शियस माइंड है वो है ना, एक जो पीछे जो थोड़ा सा एक चतुर आदमी बैठा होता जो पीछे से नॉक कर रहा होता, अरे यार, अरे यार पढ़ तो हिट थ्योरी रही है, मतलब कंजंक्शन क्यों आ रहा है? वो चतुराई कभी कभी जीने नहीं देती, इसलिए जब वो चतुर आदमी आपको पॉइंट करे पीछे से तो उसको ये बोलिए कि हिट थ्योरी में सर ने 60 डिग्री को बताया, सर ने 90 को बताया, सर ने 180 को बताया, सर ने सब चीजें बताई, हमने सबको ठीक भी किया, लेकिन एक चीज को आज तक मेकआउट नहीं कर पाए, वो क्या है? कंजंक्शन। क्योंकि कंजंक्शन को कैसे सुधारोगे? कंजंक्शन को दो ही रूप से सुधारोगे, या तो कर्मा से, जिसको आप हाउस यूटिलाइजेशन कहते हैं, या फिर दान धर्म से, या रिलेशंस के द्वारा, जो मैंने अभी आपको बताया कि सैटर्न सन है तो फादर से अच्छा, सैटर्न मून है तो मदर से अच्छा, सैटर्न मार्स है छोटे भाई से अच्छा, सैटर्न जुपिटर है गुरु से अच्छा, सैटर्न केतु है तो जो योगी लोग हैं उनसे अच्छा, सैटर्न राहु है तो जो सफाई करने वाले लोग हैं, जो नालों की सफाई करते हैं, जो सैनिटरी वर्कर्स हैं, उनसे अच्छा। सैटर्न राहु है तो मुस्लिम से अच्छा, सैटर्न केतु है तो क्रिश्चियन से अच्छा, सैटर्न जुपिटर है तो हिंदू से अच्छा। यह है कर्मा थ्योरी। अब बिगाड़ो किसके साथ बिगाड़ो, कहीं ना कहीं प्लेनेट घेर लेगा। ये तो पता ही नहीं होगा यार, रिलीजन के भी ग्रह हैं क्या? Rahu Muslim, Ketu Christian, Jupiter Hindu.
सिख भी जुपिटर में आएंगे, क्यों आएंगे? जुपिटर किस किस चीजों को रिप्रेजेंट करता है? जुपिटर रिप्रेजेंट करता है आइडियोलॉजी को, आइडियोलॉजी। जुपिटर रिप्रेजेंट करता है गुरु को। क्या बोलते हैं? गुरु ग्रंथ साहिब, गुरु नानक मीन्स जुपिटर। सनातन क्या है? आइडियोलॉजी है, विचारधारा है, इसलिए ठीक है जी। सैटर्न के साथ में कोई कंजंक्शन नहीं है तो, तो सैटर्न जिस राशि में है उस राशि के प्लैनेट के कारक तत्व तो लेगा ना। सैटर्न मून की राशि में है मतलब मदर से, सन की राशि में है मतलब फादर से, मार्स की राशि में है तो मतलब छोटे भाई से। राहु केतु में कैसे कंजंक्शन निकालें? <laughs> राहु केतु में कंजंक्शन कैसे निकालें? एक हाथ में वाइन का ग्लास पकड़ लीजिए, एक हाथ में कोई धर्म ग्रंथ पकड़ लीजिए, हो गया राहु केतु का कंजंक्शन। सिंपल है, प्रैक्टिकल बात बोल रहा हूं, मजाक नहीं है। एक तरफ हाथ में बड़ा सा एक बंडल पकड़ लीजिए नोटों का, एक हाथ में कमंडल पकड़ लीजिए, वो राहु केतु है। और ऐसे व्यक्ति को तो खास तौर पर, पहली बात तो राहु केतु का कंजंक्शन मिलना नहीं है, लेकिन अगर मिल गया तो ये आदमी को पूरी जिंदगी यही नहीं पता चलेगा कि मुझे अपनी इच्छाओं को पूरा करना है या मुझे मुक्ति लेनी है। क्योंकि जब मुक्ति की तरफ भागेगा तो इच्छाओं का ध्यान आएगा, और जब इच्छाओं की तरफ भागेगा तो मुक्ति का ध्यान आएगा। यही राहु केतु का कंजंक्शन है। इसलिए ये पूरी दुनिया जो है वो राहु और केतु के बीच में घूम रही है। इधर इच्छाएं पूरा करनी है और इधर जब राहु पूरा अपना पूरा कर लिया तो चलो भैया अब कुछ बचा नहीं, बंगला भी ले लिया, गाड़ी भी ले ली, सब कुछ कर लिया, अब तो क्या है, मुक्ति है।
Sir, is there any time limit for utilization process? अरे भैया ऐसा क्यों करते हो? अगर सैटर्न सन का कॉम्बिनेशन है तो ऐसा थोड़ी है कि 10 साल पिताजी से रिलेशन अच्छे रखेंगे, 11वें साल उनसे कहेंगे भाई साहब आप कौन हैं? मैं आपसे कहूं कि आप जो खाना खा रहे हैं, आप जो आहार लेंगे, वो आहार का कोई टाइम लिमिट है? मतलब और 7-8 दिन खा लीजिए, उसके बाद आपका खाना पीना बंद। फिर कर लिया आपने अटेंड क्लास, गया ज्योतिष, बोले ज्योतिष क्या करेगा, पहले तो खाने को जिंदा रहने के लिए कुछ चाहिए। तो किसी चीज की कोई टाइम लिमिट नहीं होती, यूटिलाइजेशन अपने तरीके से करना होता है। तो अब आप लोगों का काम यह है कि आप लोग अच्छे से कंजंक्शन को स्टडी करेंगे, लोगों के चार्ट में उसको समझेंगे, और नेक्स्ट क्लास में हम 60, 120, 90, 180 इनको किस तरीके से ठीक करना है उस पे बात करेंगे। कंजंक्शन को कैसे ठीक करना है आज आप लोग जान चुके हो, जान चुके हो कि नहीं कि कंजंक्शन को कैसे ठीक करना है? ठीक है जी। सर ऑल वीडियोस भेजिए प्लीज। आप प्लीज नहीं भी कहोगे तो वीडियो आपको मिलेगी ही। ठीक है, चलिए जी, तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए शुभ रात्रि, जय श्री राम।